जय हिंद एवरीवन, मेरा नाम है अरुण सिंह तंवर और हम कवर करने जा रहे हैं economics for CDS, NDA and CAPF। ठीक है, कल हमने बेसिक इकोनॉमिक्स को पढ़ा था प्री कॉलोनाइजेशन के टाइम पे कि इंडिया के इंडिपेंडेंस से पहले हमारी इकोनॉमी की क्या हालत थी और हम उस हालत में क्यों पहुंचे। ठीक है, तो किसी ने कमेंट किया था और पूछा था कि सर ये सफिशिएंट होगी इकोनॉमिक्स के लिए क्योंकि वो कुछ और नहीं पढ़ रहा है। तो मैं बता दूं आपको, यही चीज़ मैंने अपने बैचेस में पढ़ाई है, इसीलिए आप श्योर हो सकते हैं कि भाई ये जो इकोनॉमिक्स मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ ये आपके लिए मोर देन सफिशिएंट होगी। इसके साथ साथ CDS ड्राइव में जो एमसीक्यूज मैंने शेयर किए हैं ना, उनको भी लगा लेना। और फिर capf ac का जो पिछले पाँच साल का क्वेश्चंस मैंने सॉल्व किए हैं वो भी देख लेना, और CDS के भी आपके नेक्स्ट वीक तक पिछले पाँच साल के क्वेश्चंस आ जाएंगे, तो भाई उनको भी सॉल्व कर लेना, it will be more than. ठीक है, तो भाई अब आगे हम लोग बात करने जा रहे हैं Indian Economy During 1950s and 1990s। ठीक है, आज़ादी के बाद और 1990 तक जब हमारे एलपीजी के रिफॉर्म्स हुए थे, उससे पहले तक क्या सिनेरियो रहा, Indian Economy की क्या हालत रही, उन सब के बारे में डिस्कस कर लेते हैं इस लेक्चर में। ठीक है, अब देखो आप सबको पता है फिफ्टींथ अगस्त 1947 को हमें स्वतंत्रता मिली है ना। अब उसके बाद में हम अपनी डेस्टिनी के मास्टर्स बन चुके थे कि भाई 200 साल के ब्रिटिश रूल के बाद अब नेशन बिल्डिंग का काम हमारे नेताओं के हाथ में था, हमारे खुद के हाथ में था, ऐसा कहा जाने लगा। ठीक है, तो इंडिपेंडेंट इंडिया के, स्वतंत्र भारत के लीडर्स को ये आपका डिसाइड करना था, और भी बहुत सारी चीजें डिसाइड करनी थी, लेकिन उनको सबसे पहले ये डिसाइड भी करना था कि किस तरह का इकोनॉमिक सिस्टम जो है वो हमारे देश में चलेगा। ऐसा उनको सोचना था, समझना था, हमारी नेशन के लिए सुटेबल रहेगा, एक ऐसा सिस्टम जो कि आपके सब लोगों का भला करे, तो सबका साथ सबका विकास करे, ना कि सिर्फ कुछ लोगों का विकास करे। ठीक है, राधा देना फ्यू की जगह तो सबका साथ सबका विश्वास करे, ऐसा सोचा था। तो देखो अलग अलग तरह के इकोनॉमिक सिस्टम सामने थे हमारे, उसमें से सबसे ज्यादा जो हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को अपील किया वो था आपका सोशलिज्म। ठीक है, सोशलिज्म को हिंदी में कहा जाता है समाजवाद। समाजवाद अपने भैया वही आ, समाजवादी पार्टी टाइप, नहीं एग्जैक्टली वो नहीं, वो तो नाम लिया गया है आपका, लेकिन सोशलिज्म का मतलब होता है समाजवाद। ये सबसे ज्यादा अपील किया जवाहरलाल नेहरू जी को। ठीक है, लेकिन वो आपके उस तरह के सोशलिज्म के फेवर में नहीं थे जो कि आपका उस टाइम पे सोवियत यूनियन में लागू था।
सोवियत यूनियन यानी कि जो उस टाइम पे हमारी यूएसएसआर थी, उसमें जो सोशलिज्म लागू था उसके पक्ष में नहीं थे, जहां पर सारे के सारे जो आपके मीन्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं वो आपके क्या कर दिए जाते हैं, यानी कि जो सारी आपकी फैक्ट्रीज होती है, सारे फॉर्म्स होते हैं देश में, उनको गवर्नमेंट ओन करती है, ठीक है, उनको गवर्नमेंट ही हवाले कर दिया जाता है, गवर्नमेंट ही ओन करती है, यानी कि यहाँ पर प्राइवेट प्रॉपर्टी का कोई कंसेप्ट ही नहीं रहता, ठीक है। तो इंडिया जैसी डेमोक्रेसी में ये आपका पॉसिबल नहीं था कि गवर्नमेंट ओनरशिप पैटर्न सारे लैंड्स का चेंज कर दे, सारे खेतों का चेंज कर दे, है ना, जैसा कि भाई आपका फॉर्मर सोवियत यूनियन में किया गया। तो फिर क्या किया गया, तो नेहरू जी और बाकी के सारे जो हमारे लीडर्स थे, जो थिंकर्स थे न्यूली इंडिपेंडेंट इंडिया के, उन्होंने बोला कि भाई इस एक्सट्रीम वर्जन जो आपका कैपिटलिज्म का एक्सट्रीम वर्जन होता है, है ना, कैपिटलिज्म यानी कि पूंजीवाद, ये भी आपको बताता हूँ, और सोशलिज्म, हमें दोनों का ही एक्सट्रीम वर्जन जो है वो नहीं चाहिए, ठीक है, हमें दोनों के एक्सट्रीम वर्जन को देखना ही नहीं है। तो बेसिकली उन्होंने सोशलिस्ट आउटलुक जो था उसके साथ सिंपैथाइज किया, उसके साथ उन्होंने बोला कि भाई हमारा जो आपने पॉलिटी में भी पढ़ा है ना कि भाई अवार्डी सेशन में 1956 में जो इंडियन नेशनल कांग्रेस का अवार्डी सेशन हुआ था, उसमें उन्होंने बोला था कि भाई हम देश को एक सोशलिस्ट आउटलुक पे लेके जाएंगे। उसके बाद में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा आपका सोशलिस्ट जो वर्ड है वो भी आपका प्रियम्बल में डाला गया है ना। तो यानी कि आपकी समाज की संरचना जो है वो समाजवादी लाइन्स पे पहले से ही किए जाने की प्लानिंग की जा चुकी। तो सोशलिस्ट आउटलुक के साथ में सिंपैथाइज किया और उन्होंने बोला कि हम एक ऐसे इकोनॉमिक सिस्टम का निर्माण करेंगे जिसमें आपके सोशलिज्म के बेस्ट फीचर्स आ जाएं, ठीक है। इसमें हम सोशलिज्म के बेस्ट फीचर्स को लेंगे और इन बेस्ट फीचर्स को हम उठा के क्या करेंगे, अपने इकोनॉमिक सिस्टम में डालेंगे और इसके जो ड्रॉबैक्स हैं यानी कि जिसको निगेटिव्स हैं उनको हम नहीं लेंगे, ठीक है। तो इस व्यू में देखा जाए तो इंडिया एक सोशलिस्ट सोसाइटी कहलाएगी, एक समाजवाद वाली सोसाइटी कहलाएगी, एक स्ट्रॉन्ग पब्लिक सेक्टर होगा, हमारा जो पब्लिक सेक्टर होगा ना वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, ऐसा बोला गया। लेकिन इसके साथ साथ प्राइवेट प्रॉपर्टीज जो है उनको भी अलाउ किया जाएगा, प्राइवेट प्रॉपर्टीज भी अलाउ की जाएंगी और डेमोक्रेसी वगैरह भी एग्जिस्ट करेगी। यानी कि गवर्नमेंट इकोनॉमी के लिए प्लान करेगी और प्राइवेट सेक्टर जो है उसको इस प्लान एफर्ट का पार्ट होने के लिए इंकरेज किया जाएगा, ठीक है। तो भाई फिर हमारी आती है इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन 1948, है ना, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रिजोल्यूशन 1948 आया। और जो हमारे डीपीएसपी हैं, directive principles of state, directive principles of state policy जो आ जाते हैं, आ, ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की इस आउटलुक को टोटली रिफ्लेक्ट करते हैं कि भाई हमारा देश जो है वो समाजवाद की लाइन पे बनाया जा रहा था। 1950 में आपका जो है वो प्लानिंग कमीशन सेटअप किया गया। 1950 में ये जो हमारा प्लानिंग कमीशन है इसको सेटअप किया गया। प्राइम मिनिस्टर इसके चेयरमैन थे और आपकी पंचवर्षीय योजनाओं यानी कि फाइव ईयर प्लान्स की जो पूरी एरा है वो स्टार्ट हो गई। ठीक है, उनके बाद में खैर हम बाद में पढ़ेंगे। उससे पहले हम पढ़ लेते हैं टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक सिस्टम्स। देखो हर सोसाइटी जो है उसको कुछ तीन क्वेश्चंस का आंसर देना ही पड़ता है इकोनॉमिक सिस्टम्स की जहां तक बात है। कौन कौन से क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर वन आ जाता है कि कौन से गुड्स और सर्विसेज जो हैं वो आपके कंट्री में प्रोड्यूस किए जाएंगे। सेकंड क्वेश्चन आपका आ जाता है कि ये गुड्स और सर्विसेज जो प्रोड्यूस किए जाएंगे ये कैसे प्रोड्यूस किए जाएंगे, ठीक है। और जो प्रोड्यूसर्स हैं वो आपका ह्यूमन लेबर ज़्यादा यूज करें या फिर वो आपका कैपिटल ज़्यादा यूज करें, यानी कि मशीन्स वगैरह, इनमें से किसको ज़्यादा यूज करना है, ठीक है, ये चीज़ों को प्रोड्यूस करने के लिए। और तीसरा क्वेश्चन आपका आ जाता है कि भाई ये जो चीज़ें आपकी प्रोड्यूस की गई हैं इनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होना चाहिए, हम दो भागों में इनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होना चाहिए। अब इनका आंसर जो है वो आपका डिपेंड कर, डिपेंड करता है market forces of supply and demand पे, क्या मांगा जा रहा है और किस तरह से उसकी पूर्ति की जा रही है, इसके बेसिस पे आप इस चीज़ का आंसर दे सकते हैं, ठीक है। तो देखो सबसे पहले हमारी आती है मार्केट इकोनॉमी। मार्केट इकोनॉमी क्या होती है? मार्केट इकोनॉमी को हम कैपिटलिज्म भी कहते हैं। कैपिटलिज्म में हिंदी में इसको बोला जाए तो इसको हिंदी में बोला जाता है पूंजीवाद। कई बार आपने जेएनयू वालों को डपली लेके सुना होगा, पूंजीवाद हाय हाय <laughs> इस टाइप से। तो देखो मार्केट इकोनॉमी को हम बोलते हैं कैपिटलिज्म। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर सिर्फ वही कंज्यूमर गुड्स आपके प्रोड्यूस किए जाते हैं मार्केट में जिनकी होती है डिमांड, ठीक है, जिनकी डिमांड होती है, यानी कि गुड्स, ऐसे गुड्स जिनको आप प्रॉफिटेबली बेच सकते हैं, ठीक है, सिंपली बात है, प्रॉफिटेबली जिनको आप बेच सकते हैं। कहाँ बेच सकते हैं आप? इनको डोमेस्टिक मार्केट के में भी बेच सकते हैं या फिर आप इनको फॉरेन मार्केट्स में भी बेच सकते हैं, कहीं पे भी बेच सकते हैं, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल अगर हमारी कार जो है वो डिमांड में है, लोग बोल रहे हैं भाई हमें तो कार चाहिए, घूमने जाना है, ठीक है, तो फिर कार्स आपकी प्रोड्यूस की जाएंगी। अगर लोगों ने बोला भाई हमें कार नहीं हमें साइकिल्स चाहिए, तो फिर साइकिल्स डिमांड में है, साइकिल्स प्रोड्यूस की जाएंगी, ठीक है। और अगर हमारा जो लेबर है वो चीपर है, वो सस्ते में आ रहा है ना, लेबर अगर हमारा चीपर है एज कंपेयर टू कैपिटल, यानी कि मशीन से अलग अगर हमारा लेबर ज़्यादा इफेक्टिव है, ज़्यादा आपका चीपर पड़ रहा है, तो फिर आपके ज़्यादा labour intensive methods of production use किए जाएंगे। अगर मशीन्स ज़्यादा सस्ती पड़ रही हैं, जैसे कि आपको पता है कि भाई हेनरी फोर्ड यानी कि असेंबली लाइन वाला तो आपको पता ही होगा, ये तो आपने हिस्ट्री में पढ़ा ही होगा असेंबली लाइन मेथड, नहीं है तो गूगल करना है, ठीक है। तो भाई अगर मशीन ज़्यादा सस्ती पड़ रही है तो फिर machine intensive, capital intensive methods of production आपके यूज किए जाएंगे, ठीक है। अब कैपिटलिस्ट जो हमारी सोसाइटी होती है उसमें क्या किया जाता है, उसमें गुड्स प्रोड्यूस किए जाते हैं और लोगों में बांटे जाते हैं, not on the basis of what people need, कि भाई तुम्हें क्या चाहिए वो नहीं देखना, वो नहीं देखना होता भाई कि तुम्हें क्या चाहिए, बट आपकी परचेजिंग पावर देखी जाती है। परचेजिंग पावर यानी कि आप क्या खरीद सकते हैं, परचेजिंग पावर मैटर करती है, आपकी जेब में कितना पैसा है, ability to buy goods and services, ठीक है, मतलब कितना पैसा आपकी जेब में है कि आप सामान को खरीद सकते हैं। अब देखो, जैसे कि हम बात करें घर जो है लो कॉस्ट हाउसिंग, ये भाई डिमांड है बहुत बड़ी, बहुत बड़ी डिमांड है देश में, कई सारे लोगों के पास घर नहीं है, तो लो कॉस्ट हाउसिंग आपकी पुअर लोगों की डिमांड होती है, बहुत ज़्यादा नीडेड है, है उनके चाहिए ही चाहिए, लेकिन इसको जो है वो डिमांड की केस में नहीं रख सकते। क्यों नहीं रख सकते डिमांड की केस में? मार्केट के सेंस में अगर देखा जाए तो उसको डिमांड के सेंस में नहीं रख सकते, क्योंकि पुअर जो लोग होते हैं उनके पास परचेजिंग पावर नहीं होती, उनकी जेब में पैसे नहीं होते इस डिमांड को सपोर्ट करने के लिए। ऐसा रिजल्ट ये जो लो कॉस्ट हाउसिंग है आपकी, ये सप्लाई नहीं की जाएगी मार्केट फोर्सेस के हिसाब से। ऐसी सोसाइटी ने हमारे प्रिय प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी को अपील नहीं किया, हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है। उन्होंने बोला कि ग्रेट मेजोरिटी जो लोग हैं भाई हमारे देश के, वो पीछे रह जाएंगे और उनकी जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है वो इंप्रूव नहीं हो पाएगी। तो उन्होंने बोला हम कैपिटलिज्म का एक्सट्रीम वर्जन हम नहीं चूज करें। तो उसके बाद में फिर आती है non market economy. Non market economy तो भाई कार्ल मार्क्स नाम का ये जो बंदा है, जो एक बहुत ही धनी आ, क्या बोलते हैं जमींदार के घर पैदा हुआ था और काफी क्रांतिकारी आइडियाज दिए थे जिनको आज तक वही दुनिया झेल रही है, ठीक है। तो बहुत सारी नेशंस इनकी आइडियोलॉजी को फॉलो करते हुए फेल भी हो चुके हैं, लेकिन भाई इंडिया में ही बहुत सारे लोग इनको सपोर्ट करते हैं, इवन वेस्ट में भी बहुत सारे लोग इनको सपोर्ट सपोर्ट करते हैं। लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजीज का जो आपके जनक है वो आप कार्ल मार्क्स को कह सकते हैं, ठीक है। कार्ल मार्क्स ने अपनी जिंदगी में एक सबसे बढ़िया काम किया था, वो ये किया था कि बंदा 1883 में मर गया था, ठीक है, ये सबसे बढ़िया काम। लेकिन कार्ल मार्क्स के आइडियाज आपके दो तरीके से सामने निकल के आए। एक तो आया भाई आपका सोशलिस्ट आइडियाज और दूसरे आपके आइडियाज जो आए हैं वो आए हैं कम्युनिज्म, यानी कि समाजवाद और साम्यवाद, इसको बोला जाता है साम्यवाद।
ठीक है, तो सोशलिस्ट मॉडल जो है आपका ये तो फॉलो किया गया एक्स यूएसएसआर के द्वारा 1917 से लेके 89 तक। ठीक है, इसमें क्या था, इसमें ओनरशिप कंट्रोल आपका सिर्फ नेचुरल रिसोर्सेज पे होता, सिर्फ आपके जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उन पे भाई सरकार का कब्जा रहता था। ठीक है, और जबकि जो आपका कम्युनिज्म मॉडल जो रहता है, जो कि चाइना ने आपका फॉलो किया 1949 से लेके 85 तक, इसमें जो ओनरशिप कंट्रोल होता था वो आपका लेबर पर भी होता था, लेबर को भी इसमें काउंट कर लिया जाता। ठीक है, तो ये नॉन मार्केट इकोनॉमी थी। अब नॉन मार्केट इकोनॉमी में ये जो सिस्टम है, ये सिस्टम बेसिकली मार्केट इकोनॉमी के रिएक्शन के तौर पे डेवलप किया गया और इसमें कुछ फॉलोइंग मेन बिलीफ्स आ जाते हैं, जैसे कि जो आपके रिसोर्सेज होते हैं, है ना, रिसोर्सेज को सबकी भलाई के लिए यूज किया जा सकता है। ठीक है, किसी भी देश के अंदर जो रिसोर्सेज हैं उनको सबकी वेलबींग के लिए यूज करना है, और रिसोर्सेज को बेस्ट तरीके से तभी यूज कर सकते हैं जब वो किसी सोसाइटी या फिर कम्युनिटी की ओनरशिप में चल रहे हैं। ठीक है, ऐसे ये भाई आपके किसी सोसाइटी या कम्युनिटी की ओनरशिप में अगर रिसोर्सेज हैं तो भाई वो अच्छे तरीके से एक्ट कर सकते हैं, यानी कि सोशलिज्म और कम्युनिज्म वाला फॉर्मूला आ गया। तो भाई सारे इकोनॉमिक रोल्स जो हैं यहाँ पर आपके सिर्फ स्टेट के द्वारा प्ले किए जाएंगे। अब सोसाइटी और कम्युनिटी तो भाई अपने हिसाब से करेगी नहीं ना, वो तो सरकार के भी पर फंक्शन करती है, तो भाई स्टेट भाई यहाँ पर सब कंट्रोल करेगा। किसी भी तरह के जो प्रॉपर्टी राइट्स होते हैं, कोई भी प्रॉपर्टी का अधिकार आपके नहीं दिए जाते हैं किसी भी इंडिविजुअल्स को। ये जो भाई हमारे यहाँ प्लॉट्स पर प्लॉट्स खरीदे जाते हैं ना, प्रॉपर्टी पे प्रॉपर्टी बनाई जाती है, ये यहाँ नहीं होता। ठीक है, सिंपल सा बिलीफ सिस्टम आ जाता है कि इसके द्वारा मजदूरों का एक्सप्लोइटेशन किया जाता है, इसको कहा जाता है आपका प्रोलेटेरिएट। ठीक है, कि भाई ये प्रोलेटेरिएट वाला फिनोमेना है, इसके द्वारा लेबर्स का एक्सप्लोइटेशन किया जाता है और ये सिर्फ एक स्मॉल माइनॉरिटी को हेल्प करती है, जिसको कहा जाता है आपका बर्गुआइज, हिंदी में इसको बुर्जुआ कहते हैं। ठीक है, जो स्मॉल माइनॉरिटी है सिर्फ वही अमीर होती जा रही है, जिससे इकोनॉमिक इनइक्वलिटी, आर्थिक असमानताएं फैल रही हैं। ठीक है, यहाँ पर एक और चीज होती है, that is absence of market. Absence of market का ऐसा मतलब नहीं कि भाई एक गली है उसके अंदर मार्केट है ही नहीं, नहीं मार्केट तो होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो आपका इंटरप्ले होता है डिमांड और सप्लाई का, वो नहीं होता भाई। यहाँ डिमांड और सप्लाई वाला खेल यहाँ पर नहीं होता है। ठीक है, सरकार कंट्रोल करती है उसको, वो टोटली एब्सेंट रहता है। यहाँ पर कंपटीशन का भी जो आइडिया रहता है वो भी टोटली आपका क्या रहता है, एब्सेंट रहता है। किसी प्रकार का कोई कंपटीशन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि आर्थिक जगत में स्टेट जो है भाई उसकी टोटल मोनोपोली है।
टोटल कब्जा किसके द्वारा किया जा रहा है? टोटल मोनोपोली भाई हमारे स्टेट के द्वारा की गई है। तो भाई लोग कर लो बात, ठीक है। लोगों को इकोनॉमिक रोल प्ले करने पड़ रहे हैं, यानी कि जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस हैं उनमें लोगों को क्या करने पड़ रहा है, अपनी एबिलिटी के हिसाब से इकोनॉमिक रोल्स प्ले करने पड़ रहे हैं और इन रिटर्न उनको स्टेट के द्वारा फैसिलिटीज दी जाएंगी, उनको रोटी कपड़ा मकान जो बेसिक चीजें हैं वो स्टेट के द्वारा दी जाएंगी। और ये जो डिसीजंस है कि क्या प्रोड्यूस करना है, कितना प्रोड्यूस करना है, कैसे प्रोड्यूस करना है और लोगों तक सप्लाई कैसे करनी है, ये सब आपका स्टेट ही डिसाइड। ठीक है, बहुत खतरनाक सोसाइटी होती है। उसके बाद अगर हम सोशलिस्ट सोसाइटी की बात कर रहे थे, हम पहले तीन क्वेश्चंस की बात कर रहे थे, तो सोशलिस्ट सोसाइटी आपके तीनों क्वेश्चंस का डिफरेंट तरीके से आंसर देती है। सोशलिस्ट सोसाइटी में जैसा कि मैंने आपको बताया, गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि भाई क्या प्रोड्यूस किया जाना है सोसाइटी की नीड्स के हिसाब से, कि सोसाइटी की नीड्स क्या है ये सरकार ही डिसाइड करेगी, आप डिसाइड नहीं करेंगे। ठीक है, ये एज्यूम कर लिया जाता है कि गवर्नमेंट बेस्ट तरीके से जानती है कि भाई देश के लोगों के लिए अच्छा क्या है। तो जो डिजायर्स होती है इंडिविजुअल्स की, आपकी और जो मेरी इच्छाएं होती हैं कि भाई हमें तो ये खाना है, हमें तो ये करना है, वो सरकार उस पर इंपॉर्टेंस नहीं देती है ना। जैसे कि आप एक जॉइंट फैमिली के कंसेप्ट को समझ लीजिए। जॉइंट फैमिली में क्या हो रहा है कि भाई आपको किसी दिन खाने का मन है आलू के पराठे, या फिर हो सकता है कि भाई जॉइंट फैमिली में जो सबसे यंगेस्ट मेंबर है उसको खाना है पिज्ज़ा, क्योंकि आज संडे है। लेकिन भाई जो दादी जी हैं वो तो बोले भाई तुम्हारी सेहत के लिए तो जो है वो लौकी ही बढ़िया है, तो तुम्हारी लौकी की सब्जी खानी पड़ेगी। ठीक है, तो ये काम भाई यहाँ पर क्या करता है, यहाँ पर हमारा स्टेट करता है। स्टेट बोल रहा है कि भाई तुम्हें लौकी की सब्जी खानी है, तुम्हें पिज्ज़ा की जरूरत नहीं है, लेकिन इंडिविजुअल प्रेफरेंस तो पिज्ज़ा की हो रही है ना, मन तो भाई पिज्ज़ा का है, तो भाई ऐसा यहाँ पर नहीं किया जाता है। गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि भाई आपका जो गुड्स है वो प्रोड्यूस कि कितने किए जाने हैं, उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा। मतलब कि जो डिस्ट्रीब्यूशन सोशलिज्म के अंडर होता है वो इस पॉइंट पे होता है कि what people need, इस बेसिस पे नहीं होता कि what they can afford और परचेज। आप क्या परचेज कर सकते हो, कितनी परचेजिंग पावर है, उससे मतलब उनको नहीं है। ठीक है, तो unlike under capitalism socialist nation जो रहता है वो क्या करता है, हेल्थ केयर जैसी फैसिलिटीज भी फ्री में अपने सिटीजन्स को अवेलेबल कराता है। और जो सोशल, सोशलिस्ट सोसाइटी होती है आपकी, यहाँ पर कोई प्राइवेट प्रॉपर्टी वाला कंसेप्ट नहीं होता, हर कुछ आपका स्टेट के द्वारा ओन्ड किया रहता है। जैसे कि भाई हमारा क्यूबा और चाइना जैसी कंट्रीज, यहाँ पे जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज है वो गवर्नमेंट के द्वारा गवर्न की जा रही है अंडर सोशलिस्टिक प्रिंसिपल। ज्यादातर आपकी जो नेशंस है जहाँ पर आपकी सोशलिस्ट या कम्युनिस्ट जो आपकी तरह की इकोनॉमीज फॉलो की जा रही है वो आपके फेल्ड हो चुके हैं। वेनेजुएला हो गया और भी बहुत सारे नेशंस हो गए। चाइना इसलिए प्रॉस्पर कर रहा है क्योंकि under the garb of socialism वो आपके कैपिटलिस्ट तरीके से फंक्शन कर रहा है। ठीक है, ऊपर से सोशलिज्म है, अंडर से भाई कैपिटलिस्ट तरीके से फंक्शन कर। उसके बाद मिक्स्ड इकोनॉमीज की तरफ देखें तो ज्यादातर इकोनॉमीज आपके देशों में आ, अच्छा ये मैंने यहाँ पर बताना था, सॉरी, ज़्यादातर जो ये सोशलिज्म हो जाता है। मिक्स्ड इकोनॉमिक्स की बात करें तो ज़्यादातर इकोनॉमीज आपकी मिक्स्ड इकोनॉमीज आ जाती हैं, यानी कि गवर्नमेंट और मार्केट दोनों क्या करते हैं, एक साथ आते हैं। गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर्स और मार्केट यानी प्राइवेट सेक्टर्स और गवर्नमेंट एक साथ आते हैं और इन तीनों क्वेश्चंस का आंसर देते हैं कि भाई क्या प्रोड्यूस करना है, कैसे प्रोड्यूस करना है और उसको डिस्ट्रीब्यूट कैसे करना है, ठीक है। तो मिक्स्ड इकोनॉमी में मार्केट आपका वो सारे गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करता है, प्रोवाइड कराता है जो कि वो अच्छे से प्रोड्यूस कर सकता है। और गवर्नमेंट क्या करता है, गवर्नमेंट एसेंशियल गुड्स को आपका और सर्विसेज को प्रोवाइड कराता है जो मार्केट प्रोवाइड करने में फेल हो जाता है। अब अगर हम मिक्स्ड इकोनॉमीज की बात करें, मिक्स्ड इकोनॉमीज की तरफ देखें तो चीफ कैरेक्टरिस्टिक्स आपको मिक्स्ड इकोनॉमी के कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाते हैं कि भाई यहाँ पर स्टेट और प्राइवेट दोनों के दोनों सेक्टर जो है उनका इकोनॉमिक रोल होता है, ठीक है। प्राइवेट सेक्टर जो रहता है वो आपके उन रोल्स को प्ले करता है जहां पर आपका इनविजिबल हैंड चाहिए हो, ठीक है। इनविजिबल हैंड यानी कि मोटिव ऑफ प्रॉफिट। इसमें आ जाता है production and supply of the private goods, ठीक है। जो प्रोडक्शन आपका होता है और सप्लाई जो की जाती है आपकी प्राइवेट गुड्स की, ठीक है, ये एक अच्छा खासा एग्जाम्पल इसके अंडर में आ जाता है, ठीक है। यानी कि लोग आपके जनरली अपनी इनकम से इन चीजों को खरीद रहे हैं ना, अपनी इनकम से इन चीजों को खरीद रहे हैं, तो ये बेस्ट एग्जांपल आ जाता है इस केस में। बट स्टेट आपका ये रोल प्ले कर सकता है, स्टेट भी ये रोल प्ले कर सकता है, है ना। प्राइवेट गुड्स जो आपको चाहिए, फॉर एग्जाम्पल आपको बाइक चाहिए, आप बाइक के लिए प्राइवेट कंपनीज पे डिपेंडेंट है कि भाई प्राइवेट कंपनी जब ऐसी बाइक बनाई तब आप खरीदेंगे, लेकिन स्टेट जो है वो भी ये रोल प्ले कर सकता है, वो भी बाइक्स की मैन्युफैक्चरिंग कर सकता है, प्राइवेट वाले भी कर सकते हैं, स्टेट वाले भी कर सकते हैं, यहाँ पर किसी को मना ही नहीं है, ठीक है। तो जो रोल आपके प्राइवेट सेक्टर के द्वारा प्ले किए जा रहे हैं will not be motivated to play, है ना, should be better taken care by the state. यानी कि अगर किसी तरह का कोई प्रॉफिट एलिमेंट शामिल नहीं है तो भाई सीधी सी बात है भाई आपकी जो प्राइवेट जो क्या बोलते हैं सब सेक्टर है वो उसमें हाथ नहीं डालेगा, है ना। तो वो आपके गवर्नमेंट पे छोड़ दिए जाते हैं, गवर्नमेंट उनकी उनको देखभाल करती है। तो जो पब्लिक गुड्स की सप्लाई होती है इस एग्जाम्पल में उसको हम रख सकते हैं इस कैटेगरी में, लेकिन प्राइवेट सेक्टर जो रहता है वो भी इस रोल में आ सकता है। देखो हम एक सिंपल सी बात बता देता हूँ, रेलवेज की बात कर लेते हैं। आपको पता है भाई रेलवेज तकरीबन जो है वो नो प्रॉफिट नो लॉस वाले मामले में चलता है। कई सारे मामलों में आप लोगों को सब्सिडीज दी जाती हैं। अगर आप यूरोपियन कंपनीज कंट्रीज से कंपेयर करेंगे तो वहाँ पे रेलवेज बहुत ज़्यादा महंगा है, क्योंकि वहाँ पर रेलवे जो है टोटली प्राइवेटाइज भी कर, किया जा चुका है, है ना। बहुत सारी रेलवे लाइंस पे आपकी जो है वो प्राइवेट कंपनीज अपनी रेलवेज वगैरह चलाती है तो उनकी प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाई है। लेकिन इंडिया में रेलवेज को गवर्नमेंट के द्वारा यानी कि स्टेट के द्वारा चलाया जा रहा है, है ना। तो स्टेट खुद के ऊपर खर्चा वहन करके यानी कि आपके टिकट में सब्सिडी देके भी आप लोगों को एक कॉस्ट इफेक्टिव तरीके से ट्रेवल करवाने की सोचता है, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि भाई यहाँ पर स्टेट ने एक रोल ले रखा है कि भाई इस चीज़ की ज़रूरत है लोगों को और इसको प्राइवेट सेक्टर इतने इफेक्ट कॉस्ट इफेक्टिव तरीके से नहीं चला सकता, तो फिर हम इसको चलाएं, ठीक है। अब ये जो इकोनॉमिक रोल्स जो या तो स्टेट के द्वारा किए जा रहे हैं या प्राइवेट सेक्टर के द्वारा किए जा रहे हैं, ये हमेशा फिक्स नहीं रह सकती, ये टाइम टू टाइम आपके चेंज होते रहते हैं और ये समय की जरूरत के हिसाब से बदले भी जा सकते हैं। रेगुलेशंस आ जाते हैं लाइक रूल्स, कंपटीशन, टैक्सेशन वगैरह इकोनॉमिक सिस्टम में, ये स्टेट के द्वारा देखे जाते हैं, है ना, कि भाई अच्छे खासे रूल्स फ्रेम किए जाएं जिसको सब लोग फॉलो करें। कंपटीशन वाले रूल्स बनाए जाते हैं ताकि फेयर कंपटीशन वाला मार्केट डेवलप हो सके। प्रॉपर टैक्सेशन वगैरह लगाए जाते हैं, ये सब आपके बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। अब इसके बाद में आता है what is a plan. Plan क्या होता है? तो देखो मित्रों, प्लान का मतलब सिंपल सा आ जाता है किसी भी देश के रिसोर्सेज को कैसे यूज किया जाना है, सिंपल सी बात है ना, किस तरीके से इसको यूज किया जाना है। यानी कि इस कोई भी प्लान जो होता है उसमें हमारे कुछ जनरल गोल्स होते हैं, ठीक है, जो हमें पूरे करने हैं, और कुछ हमारे स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स भी होते हैं। अब जैसे कि भाई हम बात कर लेते हैं एसएसबी, एसएसबी आपके सामने आ जाता है, है ना। एसएसबी में हमें क्या करना है, अपने रिसोर्सेज को बेस्ट तरीके से यूज करना है, यानी कि स्टडी मटेरियल या मेंटरशिप या कोर्स जो भी आप ले रहे हो। जनरल गोल्स में तो आपका पर्सनैलिटी डेवलपमेंट आ जाता है, स्पेसिफिक गोल्स में आ जाता है कि भाई हमें एसएसबी में रिकमेंड होना है, सिंपल सी बात, ठीक है। तो भाई यहाँ प्लानिंग में भी क्या होता है, कुछ जनरल गोल्स होते हैं, इसके साथ साथ स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स भी होते हैं जिनको एक स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम में अचीव करना पड़ता है, यानी कि ओवरेज नहीं होना। तो इंडिया में प्लान्स की जो ड्यूरेशन रही वो रही है आपकी पाँच सालों की, यानी कि पंचवर्षीय योजनाएं, इनको फाइव ईयर प्लान्स कहा गया, और ये हमने बोरो किए थे फॉर्मर सोवियत यूनियन से, ठीक है, यूएसएसआर से ये प्लानिंग हमने बोरो की थी। और नेशनल प्लानिंग के क्षेत्र में सोवियत यूनियन का काफ़ी नाम रहा है। अब हमारे जो प्लान है वो 2017 तक डॉक्यूमेंटेड है। इसमें स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स के साथ साथ जो पाँच साल में हमें अचीव करने हैं, इसके साथ साथ 20 सालों के अंदर भी हमें क्या प्लान्स अचीव करने हैं उनके बारे में भी लिखा हुआ है। ये जो लॉन्ग टर्म प्लान होते हैं इनको कहा जाता है पर्सपेक्टिव प्लान। हाँ, पर्सपेक्टिव प्लान, इनको पर्सपेक्टिव प्लान कहा जाता है, ठीक है। फाइव ईयर प्लान जो है वो आपके पर्सपेक्टिव प्लान्स का बेसिस बनाएंगे, है ना। पाँच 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 करके अगर आप देख लो तो एक बड़ा सा पर्सपेक्टिव प्लान बनाएंगे। और साथ ही साथ में ये बहुत ज़्यादा अनरियलिस्टिक होगा कि भाई आप प्लान के सारे गोल्स के से एक्सपेक्ट करें कि उनको इक्वल इंपॉर्टेंस दी जाएगी, नहीं, ऐसा नहीं होता। सारे प्लान्स के इक्वल गोल्स को इक्वल इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती है, ठीक है। गोल्स जो आपके हैं वो कई बार कंफ्लिक्ट में भी आ जाते हैं, अलग अलग गोल्स को अलग अलग प्रायोरिटी दी जाती है।
जैसे अगर हम एग्जांपल के तौर पे बात करें तो अगर हमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी जो है वो देश में इंट्रोड्यूस करनी है, अगर मॉडर्न टेक्नोलॉजी अगर आप इंट्रोड्यूस करेंगे तो उससे क्या होगा, आपका ये आपका एम्प्लॉयमेंट को इंक्रीज करने वाली जो आपका गोल है उसके साथ कंफ्लिक्ट में आ जाएगा। मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज करेंगे तो एम्प्लॉयमेंट तो कम हो ही गई होगा, है ना, क्योंकि टेक्नोलॉजी से लेबर की नीड कम हो जाती है। तो प्लानर्स को ये गोल्स को बैलेंस करना था, बहुत डिफिकल्ट जॉब था, ठीक है। डिफरेंट जो गोल्स हैं उन पे डिफरेंट तरीके से फोकस किया जाता था डिफरेंट प्लान्स में इंडिया, ठीक है। तो इंडिया की जो पंचवर्षीय योजनाएं थी उसमें ये नहीं बताया गया कि भाई कितने गुड्स और सर्विसेज आपको प्रोड्यूस करने हैं, कैसे प्रोड्यूस करने हैं, ना ही ये पॉसिबल है, ये पॉसिबल भी नहीं है और ये ज़रूरी भी नहीं है। सोवियत यूनियन ने ये ट्राई करने का फैसला किया लेकिन वो फेल हो गया, ठीक है। बस इतना करना इनफ होता है कि प्लान्स में हम किस स्पेसिफिक सेक्टर्स की बात कर रहे हैं, कौन से सेक्टर्स आपके कमांडिंग रोल प्ले करेंगे। फॉर एग्जांपल पावर जनरेशन और इरिगेशन जो है वो भाई हमारा गवर्नमेंट देखेगी और बाकी सेक्टर्स जो है वो मार्केट के लिए छोड़ दिए, ठीक है। तो प्लान्स जो रहते हैं उनके पास एक क्लैरिटी वाले स्पेसिफाइड आपके गोल्स होने चाहिए कि भाई इनको तो फुलफिल करना ही करना है, ठीक है। तो भाई हमारे पंचवर्षीय योजनाओं के ग्रो आ, क्या बोलते हैं प्लान्स हुआ करते थे ग्रोथ, ग्रोथ के साथ साथ हुआ करता था मॉडर्नाइजेशन, ठीक है, उसके साथ सेल्फ रिलायंस यानी कि आत्मनिर्भरता, ये भी हुआ करते थे, और इक्विटी यानी कि समानता सबको मिलनी चाहिए। इक्वालिटी और इक्विटी में डिफरेंस होता है, बताऊंगा अभी, ठीक है। इसका ये मतलब नहीं था कि भाई सारे आपके प्लान्स इन सारे पॉइंट्स पे एक साथ फोकस करते थे। लिमिटेड रिसोर्स की वजह से ये चॉइस आपकी ली जाती थी कि हर प्लान पे आपका प्राइमरी इंपॉर्टेंस किसको दी जाएगी, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस किसको दी जाएगी, ठीक है। तो प्लानर्स ने ये इंश्योर किया कि जितना हो सके पॉलिसीज जो प्लान्स की है वो एक दूसरे को, एक दूसरे गोल्स को कॉन्ट्राडिक्ट ना करें। और इसमें सबसे पहले हम वो ग्रोथ की बात कर लेते हैं, ठीक है। ग्रोथ का क्या मतलब होता है? ग्रोथ का मतलब होता है किसी भी कंट्री की कैपेसिटी में बढ़ोतरी होना कि वो कितना गुड्स और सर्विसेज को आउटपुट दे सकते हैं, कितना वो प्रोड्यूस कर सकते हैं विद इन द कंट्री, एक कंट्री के अंदर ही, है ना। एक अच्छा इंडिकेटर इकोनॉमिक ग्रोथ का अगर हम इकोनॉमिक्स की लैंग्वेज में देखें तो वो रहता है जीडीपी। जीडीपी में लगातार बढ़ोतरी हो रही है, यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, इसमें लगातार बढ़ोतरी हो रही है तो भाई हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है, ठीक है। जीडीपी क्या होती है? जीडीपी होती है मार्केट वैल्यू। किसकी मार्केट वैल्यू होती है? मार्केट वैल्यू जितने भी आपके फाइनल गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस किए जा रहे हैं एक देश के अंदर एक साल के अंदर, ठीक है। जीडीपी को आप एक केक की तरह समझ लीजिए। अगर केक जितना ज़्यादा बड़ा होगा तो उतने ज़्यादा लोग इसको एंजॉय कर सकते हैं। आपको ज़्यादा से ज़्यादा गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करना है अगर लोगों को ज़्यादा आपका एंजॉय करना है ना। फर्स्ट फाइव ईयर प्लान के टर्म्स में देखा जाए तो उसको कुछ इसी तरीके से डिस्क्राइब किया था कि भाई लोगों को अगर एक ज़्यादा रिच और वेरिड लाइफ जीनी है तो केक का साइज बड़ा होना चाहिए। अब ये जो जीडीपी भाई हमारी किसी कंट्री की होती है ना, ये आपकी डिफरेंट सेक्टर्स की बनी होती है।
अलग अलग सेक्टर्स जो हैं वो इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है। जैसे कि भाई हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर हो गया, ठीक, उसके बाद इंडस्ट्रियल सेक्टर हो गया, सर्विस सेक्टर हो गया, ये सब इसमें कंट्रीब्यूट कर। कुछ कंट्रीज में एग्रीकल्चर की जो ग्रोथ है वो ज़्यादा होती है जीडीपी में, कुछ कंट्रीज में इंडस्ट्रियल की ज़्यादा होती है और कुछ कंट्रीज में सर्विस सेक्टर ज़्यादा आपका फोकस करता है जीडीपी की ग्रोथ। अब जैसे सर्विस सेक्टर की अगर हम बात करें स्पेसिफिक, जैसे जैसे कोई भी देश हमारा ग्रोथ करता है, डेवलप करता है, उसके अंदर स्ट्रक्चरल चेंजेस आ जाते हैं, यानी कि फंडामेंटल चेंजेस जो है उसके अंदर देखे जाते हैं। इंडिया के केस में ये जो स्ट्रक्चरल चेंज है ये काफ़ी ज़्यादा पेक्यूलियर है। पेक्यूलियर यानी कि थोड़ा सा अलग है, हटके। यूजुअली डेवलपमेंट के साथ में एग्रीकल्चर जो है, एग्रीकल्चर का शेयर आपका कम होता चला जाता है, ठीक है, और इंडस्ट्री का जो आपका शेयर है वो बढ़ता चला जाता है। विकास में यही तो होता है, ठीक है। तो हायर लेवल ऑफ डेवलपमेंट पे क्या होगा कि जो सर्विस सेक्टर है वो आपका ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है, सर्विस सेक्टर आपका ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है एग्रीकल्चर से भी और आपका इंडस्ट्री से भी, दोनों से भाई ज्यादा करता है वो, ठीक है। लेकिन इंडिया में क्या है कि जो एग्रीकल्चर का शेयर है जीडीपी में ये 50% से भी ज्यादा था, ठीक है। जैसा कि आप एक इंडिया जैसे गरीब देश से एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्योंकि उस टाइम पे तो हम गरीब ही थे। लेकिन नाइनटीन नाइन्टीज तक क्या हुआ, आपका जो सर्विस सेक्टर का शेयर था वो 40.59% तक पहुंच गया, यानी कि ये एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री से ज्यादा था, जैसा कि हम डेवलप्ड नेशंस में देखते आए हैं। तो ये जो फिनोमेना था कि सर्विस सेक्टर की ग्रोथ आपकी बढ़ती चली जा रही है, ये 1990-91 के बाद, सॉरी 1991 के बाद में और ज्यादा देखा गया जब हमारे एलपीजी के रिफॉर्म्स हुए, लेकिन डेवलपमेंट हमारा उस लेवल का नहीं, ठीक है। फिर दूसरा हमारा इसमें आता है मॉडर्नाइजेशन। अगर आपको प्रोडक्शन को इंक्रीज करना है, आपको गुड्स और सर्विसेज के प्रोडक्शन को इंक्रीज करना है, तो आपको न्यू टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल कोई फार्मर वगैरह है, अगर उसको आउटपुट अपने फार्म का बढ़ाना है तो उसको नई वैरायटीज ऑफ सीड्स को यूज करना पड़ेगा, उसको नई तरह के टेक्नोलॉजी का यूज करना पड़ेगा, बहुत सारी चीजें करनी पड़ेंगी। उसी तरीके से अगर आपको किसी फैक्ट्री में आउटपुट बढ़ाना है तो आपको नई टाइप ऑफ मशीन्स को यूज करना पड़ेगा, ठीक है। नई तरीके की टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करने को ही मॉडर्नाइजेशन कहा जाता है। लेकिन मॉडर्नाइजेशन का सिंपल सा मतलब नई टेक्नोलॉजी को यूज करना ही नहीं होता है, इसमें हम सोशल आउटलुक में चेंज की बात भी करते हैं, जैसे कि वुमेन को रिकॉग्नाइज करना कि भाई उनके अधिकार मेंस के बराबर हैं। एक ट्रेडिशनल सोसाइटी में वुमेन से suppose you know women are suppose कि भाई उनको जो है घर पे रहना है, जबकि जो आदमी है वो बाहर जाके काम करेंगे। लेकिन मॉडर्न सोसाइटी वुमेन की टैलेंट को आपकी वर्क प्लेस पे भी यूज करती है, बैंक, फैक्ट्री, स्कूल्स वगैरह में, और ऐसी सोसाइटी जनरली आपकी ज़्यादा प्रॉस्पेरस होती है।
उसके बाद हम बात करेंगे सेल्फ रिलायंस की। सेल्फ रिलायंस यानी कि आत्मनिर्भर होना, ठीक है। कोई भी नेशन इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रमोट कर सकता है, मॉडर्नाइजेशन को प्रमोट कर सकता है बाय यूजिंग ओन रिसोर्सेज और by using resources imported from other nations. या तो आपने क्या किया है, या तो आपने खुद के रिसोर्सेज को यूज किया है, या फिर आपने क्या किया, कहीं से बाहर से रिसोर्सेज मंगवाए। दोनों तरीके से आप अपनी इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट मॉडर्नाइजेशन को बढ़ा सकते हैं। तो फिर जो हमारे पहले आ, सात आ, क्या बोलते हैं, पाँच फाइव ईयर प्लान्स रहे थे, उन्होंने सेल्फ रिलायंस को बहुत ज़्यादा फोकस दिया। इसका सिंपल सा मतलब था कि हम जो है इंपोर्ट्स को अवॉइड करेंगे, यानी कि बाहर से सामान जो है वो हम ना के बराबर मंगाएंगे, ठीक है, जिससे और इनको हम क्या करेंगे बदले में इंडिया में ही प्रोड्यूस करेंगे, डोमेस्टिक लेवल पर प्रोड्यूस करेंगे। तो ये जो पॉलिसी थी इसको एक नेसेसिटी माना गया, एक बहुत ज़्यादा ज़रूरत माना गया, ताकि फॉरेन कंट्रीज पे हम अपनी डिपेंडेंस कम कर सकें। अब भाई बाहरी इंसान पे डिपेंडेंस तो कम करनी पड़ेगी ना, खासकर फूड के मामले में, ठीक है। ये आपका माना जाने लगा कि जो हमारे देश के लोग हैं वो अभी फॉरेन डोमिनेशन से आपके फ्री हुए हैं, ब्रिटिश रूल खत्म हुआ है, तो हमें सेल्फ रिलायंस पे फोकस दिया जाना चाहिए। फर्दर ये भी डर था कि भाई अगर आप इंपोर्टेड फूड सप्लाईज पे डिपेंडेंट हो जाते हैं, फॉरेन टेक्नोलॉजी और फॉरेन कैपिटल पे डिपेंडेंट हो जाते हैं, तो उससे इंडिया की जो सोवरेनिटी है वो आपकी एक वल्नरेबिलिटी में आ जाएगी, है ना। फॉरेन इंटरफेरेंस हो सकता है हमारी पॉलिसीज में, ऐसा भाई माना जाने लगा और बात सही भी थी। उसके बाद आ जाता है इक्विटी। तो ग्रोथ, मॉडर्नाइजेशन और सेल्फ रिलायंस के बाद में आपका ये सिर्फ यही तीनों चीजें किसी भी देश के लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ नहीं सुधार सकती। यानी कि किसी देश की एक हाई ग्रोथ हो सकती है, हाई ग्रोथ है भाई इसकी, सबसे ज्यादा मॉडर्न टेक वो लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है, आ, लेकिन उसके बाद भी वहां के जो लोग हैं वो पॉवर्टी में जी सकते हैं। तो भाई इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी के बेनिफिट्स को सब लोगों तक पहुंचाया जाना है, यानी कि पुअर सेक्शंस तक पहुंचाया जाना है, ये इंश्योर करने, आ, करने का काम सरकार का होता है, ठीक है। सिर्फ रिच लोग ही उसको एंजॉय ना करें। देखो ये आ जाता है इक्वालिटी का कंसेप्ट, यानी कि सबको बराबर के प्लेटफॉर्म पे रखा हुआ है, लेकिन जो आपका छोटा है वो भाई उस लेवल पे नहीं पहुंच पा रहा है। और इक्विटी के कंसेप्ट में क्या होता है कि जो अमीर है उसको उसी लेवल पे रखा जाता है और जो थोड़े छोटे छोटे पड़ जा रहे हैं उनको नेसेसरी सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाता है। तो in addition to growth, modernisation and self reliance, equity भी बहुत ज्यादा जरूरी थी। हर इंसान, हर इंडियन जो है वो अपनी बेसिक नीड्स को पूरा कर सके। बेसिक नीड्स में जैसे आपका फूड आ जाता है, रोटी, रोटी के साथ साथ आ जाता है आपका मकान, डिसेंट हाउसिंग, एजुकेशन यानी कि आपकी पढ़ाई लिखाई और हेल्थ केयर, ठीक है। रोटी कपड़ा मकान वाली चीज आ जाती है। और उसके साथ में इनइक्वलिटी जो डिस्ट्रीब्यूशन में होनी थी वेल्थ में, वो आपकी कम से कम रखनी चाहिए।
उसके बाद में महालनोबिस जी की बात कर लेते हैं, the architect of Indian planning. बहुत सारे डिस्टिंग्विश्ड थिंकर्स जो हैं उन्होंने इंडिया के पंचवर्षीय योजनाओं के प्लान्स में कंट्रीब्यूट किया है। इसमें सबसे ज्यादा आ जाते हैं भाई हमारे पी सी महालनोबिस, यानी कि प्रसन्न चंद्र महालनोबिस, ठीक है। प्लानिंग जो है वो आपकी रियल सेंस में सेकंड फाइव ईयर प्लान से स्टार्ट हुई। सेकंड प्लान जो था इसमें एक लैंडमार्क कंट्रीब्यूशन किया गया डेवलपमेंट प्लानिंग में इन जनरल, ठीक है। बेसिक आइडियाज बताए गए हमारे गोल्स के रिगार्डिंग जो इंडियन प्लानिंग में शामिल किए गए, और ये पूरा प्लान आपका महालनोबिस जी के आइडियाज पर बेस्ड था। इनको आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन प्लानिंग भी कहा जाता है, ठीक है। इनका जन्म 1893 में कलकत्ता में हुआ, प्रेसिडेंसी कॉलेज इन कलकत्ता में पढ़ाई हुई, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी इंग्लैंड में बाद में जाके पढ़ाई की। इनके कॉन्ट्रीब्यूशंस आपके जो हैं वो स्टैटिस्टिक्स की फील्ड में बहुत ज़्यादा रहे, ठीक है। 1945 में इनको फेलो यानी कि मेंबर बनाया गया ब्रिटिश रॉयल सोसाइटी की, जो कि one of the most prestigious organisation है साइंटिस्ट की, और आउटस्टैंडिंग साइंटिस्ट जो है उन्हीं को मेंबर बनाया जाता है सोसाइटी का। इन्होंने आईएसआई की स्थापना की, <laughs> आईएसआई यानी कि इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट कलकत्ता में इसकी स्थापना की, और एक जनरल जो है उसका नाम था सांख्य, ठीक है, इसको भी इन्होंने स्टार्ट किया, जो कि एक रिस्पेक्टेड फॉरम के तौर पे अभी भी स्टैटिस्टिशियंस इसको यूज करते हैं, ठीक है। तो दोनों आईएसआई और सांख्य जो है इनको स्टैटिस्टिशियंस और इकोनॉमिक्स के द्वारा काफी अच्छे लेवल पे रखा जाता है। अब आगे बात करेंगे एग्रीकल्चर की, ठीक है। अब देखो, जैसा कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि कॉलोनियल रूल के दौरान किसी तरह की कोई ग्रोथ नहीं थी एग्रीकल्चर सेक्टर में, कोई भी इक्विटी नहीं थी एग्रीकल्चर सेक्टर में। जो पॉलिसी मेकर्स इंडिपेंडेंट इंडिया के थे उनको इन इश्यूज को एड्रेस करना था, ठीक है, जिसके लिए उन्होंने बहुत अलग-अलग तरह के लैंड रिफॉर्म्स लेके आए, ठीक है, और हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स को प्रमोशन किया, जिसकी वजह से इंडियन एग्रीकल्चर में एक रेवोल्यूशन आया। अब अगर हम लैंड रिफॉर्म्स की बात करें तो स्वतंत्रता के समय लैंड टेन्योर सिस्टम जो है वो इंटरमीडिएटरीज के द्वारा कंट्रोल किया जाता था, जिनको हम क्या बोलते हैं, जिनको अलग-अलग नामों से अलग-अलग जगह बुलाया जाता है, जमींदार नाम से, जागीरदार नाम से। ऐसे इंटरमीडिएटरीज जो हुआ करते थे वो आपके लैंड्स को कंट्रोल किया करते थे, जनरली लैंड उनका ही हुआ करता था, ठीक है। तो ये लोग क्या करते थे, ये लोग रेंट कलेक्ट किया करते थे, जो actual tillers of the soil यानी कि जो खेत की जुताई करते थे, जो टिलर्स हुआ करते थे, उनसे आ, रेंट कलेक्ट करना इनका काम था। अब ये जमींदार क्या किया करते थे कि ये लैंड के इम्प्रूवमेंट के लिए कुछ खास नहीं किया करते थे, है ना। तो भाई जो लो प्रोडक्टिविटी थी भाई हमारे एग्रीकल्चरल सेक्टर की, उससे क्या होता था, उससे इंडिया को खाना इंपोर्ट करना पड़ता था, है ना, हमें अपने खाद्यान्नों को मंगाना पड़ता था, जैसे कि यूएसए जैसी कंट्री से। आपको पता है 1965 के टाइम पे आ, हमारे जो प्रधानमंत्री थे, जब आ, क्या बोलते हैं, लाल बहादुर शास्त्री, उन्होंने लोगों से एक टाइम पे उपवास रखने की, हफ्ते में एक दिन फास्टिंग रखने की अपील की थी। क्यों? क्योंकि हमारे पास में खाना नहीं था, हमें खाने जो है वीट वगैरह यूएसए से इंपोर्ट करना पड़ता था, वो भी हमें लो क्वालिटी के वीट्स को भेजा जाता था, ठीक है। तो जो इक्विटी एग्रीकल्चर में डिमांड की गई उसकी वजह से आपके लैंड रिफॉर्म सामने आए, जिसका मतलब था कि लैंड होल्डिंग्स जो है आपकी, यानी कि जो खेत है, है ना, लैंड होल्डिंग्स जिनको हम कहते हैं भाई, उनकी ओनरशिप में चेंजेस लाने थे, ठीक है। यानी कि इंडिपेंडेंस के एक साल बाद 1948 में कुछ स्टेप्स लिए गए इंटरमीडिएट को पॉलिश करने के लिए और जो टिलर्स थे उनको एक्चुअल ओनर लैंड का बनाने के लिए। आइडिया सिंपल सा ये था कि ओनरशिप ऑफ लैंड अगर टिलर्स के पास रहेगी तो फिर वो एक तरीके से इंसेंटिव्स का काम करेगा, है ना, टिलर्स के लिए इंसेंटिव का काम करेगा और वो इसमें इन्वेस्ट भी करेंगे, वो इन्वेस्ट करेंगे कि भाई उनको इम्प्रूवमेंट्स वगैरह करने हैं, सफिशिएंट कैपिटल वगैरह उनको दी जाएगी, इस तरीके से वो उसमें उनको इंसेंटिव्स मिलेंगे। अब अगर हम ओनरशिप और इंसेंटिव्स की बात करें तो जो पॉलिसी आपकी लाई गई, इसका पॉलिसी को कहा गया लैंड टू द टिलर, यानी कि जो जुताई कर रहा है लैंड उसी का हो जाएगा। ये सिंपल एक आइडिया पे बेस्ड था कि कल्टीवेटर्स जो है वो ज़्यादा इंटरेस्ट लेंगे, वो आपके उनको ज़्यादा इंसेंटिव मिलेगा, वो आउटपुट ज़्यादा बढ़ाएंगे अगर वो लैंड के खुद के ओनर होंगे तो, ठीक है। क्योंकि जो ओनरशिप ऑफ द लैंड होता है वो आपका क्या करता है, वो प्रॉफिट बढ़ा देता है। भाई जमीन तुम्हारी है, तुम्हें किसी को रेंट नहीं देना, तुम्हें किसी को कुछ नहीं देना, जो भी आपका प्रोडक्शन होगा वो पूरे का पूरा आपका होगा और उसको आप मार्केट में भी बेच सकते हो। तो ये बेसिक एम था, ठीक है। टेनेंट्स के पास इंसेंटिव्स का कोई ऐसा you know वो नहीं होता, मोटिव नहीं होता कि भाई हमें ज़मीन में इंप्रूवमेंट करने है, ज़मीन की फर्टिलिटी बढ़ानी है। लैंड ओनर्स का वो रहता है, ठीक है, उनको ज़्यादा आपका हायर आउटपुट से बेनिफिट मिलता है। तो ये इंपॉर्टेंस थी ओनरशिप की कि इंसेंटिव प्रोवाइड कराने की, ये आपकी बेसिकली किस चीज़ से दिखती है। देखो इसका एक सिंपल सा एग्जांपल आ जाता है। हमारे कुछ फार्मर्स हुआ करते थे, कहाँ हुआ करते थे? सोवियत यूनियन यानी कि यूएसएसआर में। अब वही वहां पर तो खेत किसी को होते नहीं थे, है ना, वहां पर तो वही सरकार के ब्याह पर आपको काम करना है। तो जब वो लोग फ्रूट्स की पैकेजिंग किया करते थे अपने खेतों से या फिर जिन भी खेतों में काम किया करते थे, उसमें वो आपके क्या करते थे कि फ्रेश फ्रूट्स के साथ में जो आपके सड़े हुए ऑरेंजेस हैं उनको भी साथ में रख दिया करते थे। अभी ये तो एक कॉमन सी नॉलेज आ जाती है कि भाई कोई भी फार्मर जो है, अगर भाई आप सड़े फलों को अच्छे फलों के साथ रखोगे तो फिर वो आपके अच्छे वाले फल हैं वो भी खराब हो जाएंगे, है ना। अगर ये फार्मर्स का होता तो फार्मर्स को होता बहुत बड़ा हैवी लॉस, ठीक है, क्योंकि फ्रूट्स को बेचा नहीं जा सकता। तो भाई सोवियत फार्मर से क्यों किया करते थे, जैसे भाई हमारे फ्रूट्स खराब हो रहे हैं और लॉस हो रहा है। आंसर था इंसेंटिव्स का। उनको चाहे फ्रूट्स अच्छे जाएं चाहे खराब जाएं, उनको कोई इंसेंटिव नहीं मिलना। फार्मर्स जो फॉर्मर सोवियत यूनियन में थे उनको कोई भी लैंड ओन नहीं किया करते थे, ना ही उनको कोई प्रॉफिट मिलते थे और ना ही वो लॉसेस सफर करते थे। सीधी सी बात आ जाती है, है ना। तो भाई जब एब्सेंस ऑफ ओनरशिप का सिनेरियो यहाँ पर था तो कोई इंसेंटिव भी नहीं मिलता था उनको अगर आप ज्यादा एफिशिएंट तरीके से काम करोगे तो। इसीलिए पुअर परफॉर्मेंस एग्रीकल्चर सेक्टर की सोवियत यूनियन में देखी गई, जबकि उनके पास जो लैंड था वो हाईली फर्टाइल था, उनका लैंड हाई फर्टाइल लैंड था, लेकिन उसके बाद भी एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत लो ग्रोथ देखी गई, पुअर परफॉर्मेंस देखी गई। दूसरा एक पॉइंट यहाँ पर आ जाता है, इसको बोला जाता है लैंड सीलिंग, यानी कि लैंड लिमिट। ठीक है, ये एक दूसरी पॉलिसी लाई गई जिसके द्वारा एग्रीकल्चर सेक्टर में इक्विटी को प्रमोट करने का आइडिया लाया गया। इसका सिंपल सा मतलब था कि भाई मैक्सिमम साइज जो लैंड का है एक बंदा होल्ड कर सकता है, एक इंडिविजुअल होल्ड कर सकता है, इतना लैंड एक सा, एक साथ में एक बंदा होल्ड कर सकता है। ये पर्पस लैंड सीलिंग का ये था कि लैंड ओनरशिप का कंसंट्रेशन जो है वो कुछ हाथों से हटा दिया जाए, सिर्फ कुछ ही हाथों में तक सीमित नहीं होना चाहिए। जो एबोलिशन हुआ इंटरमीडिएटरीज का, इसकी वजह से तकरीबन 200 लाख टेनेंट्स जो हैं, जो आपके किराएदार थे, वो सरकार के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में आ गए, यानी कि अब वो जमींदार के एक्सप्लोइटेशन से फ्री हो चुके थे। ठीक है, ओनरशिप ने टेनेंट्स को एक इंसेंटिव दिया कि भाई अब आप अपना आउटपुट बढ़ाइए, क्योंकि डायरेक्ट फायदा आपको होगा और आप देश की ग्रोथ में, एग्रीकल्चर की ग्रोथ में एक, एक इंपॉर्टेंट रोल निभाए। ठीक है, लेकिन ये जो गोल ऑफ इक्विटी था ये इंटरमीडिएटरीज के एबोलिशन से टोटली खत्म नहीं हुआ। कुछ एरियाज में जो हमारे फॉर्मर जमींदार हुआ करते थे उन्होंने क्या किया, उनके पास लार्ज एरियाज ऑफ लैंड हुआ करते थे। ठीक है, तो उन्होंने इस कानून के अंदर कुछ लूप होल्स का फायदा उठाया, जैसे कि बहुत सारे ऐसे केसेस थे जहां पर टेनेंट्स को इविक्ट कर दिया गया, उनको उनकी जमीन से निकाल दिया गया, और जो आपके जमींदार थे, लैंड ओनर्स थे, उन्होंने क्लेम किया कि भाई वही खेती की, खेत की जुताई करते हैं, यानी कि वो सेल्फ कल्टीवेटर्स हैं, एक्चुअल टिलर्स हैं, वैसे होना तो यही चाहिए। ठीक है, claiming ownership of the land, वो बोलते थे कि भाई ये जमीन हमारी है, हमने तो दूसरे बंदे को सिर्फ जुताई करने के लिए दे रखी थी, तो भाई ये जमीन हमारी है। और इसके साथ साथ इवन when जब टिलर्स को ओनरशिप लैंड की दे दी गई, जो पुअरेस्ट थे भाई आपके एग्रीकल्चर लेबर्स, जैसे लाइक शेयर क्रॉपर्स आ जाते हैं, ठीक है, जो बटाईदार होते हैं, जो सिर्फ आपकी सिर्फ खेती करते हैं, ठीक है, लैंडलेस लेबर्स आ जाते हैं, इन सबको बेनिफिट लैंड रिफॉर्म से नहीं मिला। लैंड सीलिंग जो लेजिस्लेशन था इसमें और भी बहुत सारी बाधाएं आई, लाइक जो बड़े जमींदार थे उन्होंने लेजिस्लेशन को कोर्ट्स में चैलेंज किया, इसकी वजह से इसकी इम्प्लीमेंटेशन में डिले हो गया।
इस डिले का फायदा उठाते हुए उन्होंने इन सारे लैंड्स को रजिस्टर कर लिया। किसके नाम पर रजिस्टर कर लिया? अपने क्लोज रिलेटिव्स के नाम पर रजिस्टर कर लिया, फ्रेंड्स के नाम पर रजिस्टर कर लिया और रजिस्ट्रेशन के दायरे से बाहर निकल गए। तो ये जो कानून था इसमें बहुत सारे लूपहोल्स थे जिनको बड़े लैंडलॉर्ड होल्डर्स ने अपनी जमीन को रिटेन करने के लिए यूज किया। लैंड रिफॉर्म्स आपके दो स्टेट्स में बहुत ज्यादा पॉपुलर रहे, बहुत ज्यादा सक्सेसफुल रहे, केरल और वेस्ट बंगाल, क्योंकि यहाँ की जो स्टेट्स की गवर्नमेंट थी वो काफी ज्यादा कमिटेड थी इस पॉलिसी को फॉलो करवाने के लिए। बाकी स्टेट्स में इस तरह का कमिटमेंट नहीं देखा गया, तो इनइक्वालिटी लैंड होल्डिंग में कंटिन्यू चलती रही। उसके बाद आते हैं द ग्रीन रिवॉल्यूशन यानी कि हरित क्रांति की तरफ। ठीक है, इंडिपेंडेंस के टाइम पे तकरीबन 75% जो कंट्री की पॉपुलेशन है वो हमारी खेती किसानी यानी कि एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट थी। प्रोडक्टिविटी एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत ज़्यादा लो थी क्योंकि हम यूज़ करते थे ओल्ड टेक्नोलॉजी का, यानी कि प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग किया करते थे। रिक्वायर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर ज़्यादातर फार्मर्स को अवेलेबल नहीं था। तो इंडिया का जो एग्रीकल्चर था वो मानसून पे डिपेंडेंट था, जो आज भी देखा जाए तो बहुत एक लार्ज स्केल जो है वो मानसून पे डिपेंडेंट था। ठीक है, तो मानसून पे डिपेंडेंट था भाई हमारा एक काफ़ी इंडिया का एग्रीकल्चर। अगर मानसून भाई आपका फेल हो जाता था तो फार्मर्स भाई मुश्किल में पड़ जाते थे और ये मुश्किल उनकी दूर हो जाती अगर इरिगेशन फैसिलिटीज उनको प्रॉपर अवेलेबल करवाई जाती सरकार के द्वारा, ठीक है, जो कि बहुत कम थी। तो एग्रीकल्चर सेक्टर में स्टेगनेशन देखा गया था कॉलोनियल रूल के द्वारा, ठीक है, वो परमानेंटली आपका तोड़ा गया ग्रीन रिवॉल्यूशन से। ग्रीन रिवॉल्यूशन जब आपका आया, ग्रीन रिवॉल्यूशन का सिंपल सा मतलब होता है प्रोडक्शन में बढ़ोतरी की गई। फूड ग्रेन्स जो थे वही हमारे खाद्यान्न थे, फूड ग्रेन्स के प्रोडक्शन में एक इंक्रीज देखा गया। कैसे इंक्रीज देखा गया भाई आपका? ये इंक्रीज देखा गया था भाई आपका हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स के इंट्रोडक्शन की वजह से, ठीक है, खासकर वीट और राइस के मामले में आपके H Y V seeds introduce किए गए थे, ठीक है। अब इन सीड्स के साथ साथ फर्टिलाइजर्स जो थे उनका इस्तेमाल भी किया जाना था, फर्टिलाइजर्स करने थे, खाद करना था, पेस्टिसाइड जो थे आपके कीटनाशक वगैरह इनका भी यूज करना था, करेक्ट क्वांटिटीज में यूज किया जाना था। इसके साथ साथ रेगुलर सप्लाई पानी की चाहिए थी। इन इनपुट्स को अगर तरीके से अप्लाई किया जाता करेक्ट प्रोपोर्शंस में तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला, ठीक है। फार्मर्स जो एच वाई वी सीड्स के इंट्रोडक्शन से बेनिफिट हुए, ठीक है, उनको रिलायबल इरिगेशन फैसिलिटीज भी चाहिए थी, इसके साथ साथ उनको फाइनेंशियल रिसोर्सेज भी चाहिए थे ताकि वो फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स को खरीद सकें। तो ऐसा रिजल्ट हुआ क्या कि जो पहला फेज है आपका, जो फर्स्ट फेज आ जाता है ग्रीन रेवोल्यूशन का, जो कि आपका मिड 1965 से लेके 1975 तक चला। पहला फेज आपका ये रहा और दूसरा फेज 1975 से 1985 तक चला, ठीक है। तो भाई इस फेज के दौरान आपका एच वाई वी सीड्स का यूज हुआ बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट था, लेकिन वो कुछ एफ्लुएंट यानी कि कुछ समृद्ध स्टेट्स जो थे आपके, ये जो एरिया था आपका यानी कि आपका पंजाब हो गया, ठीक है, पंजाब के साथ साथ आंध्र प्रदेश हो गया और तमिलनाडु, इन तीनों स्टेट तक सीमित सीमित।
ये क्वेश्चन आपका CAPF में पूछा जा चुका है, ठीक है। फर्दर जो एच बाई वी सीड्स का आपका बेनिफिट था वो प्राइमरीली आपके वीट ग्रोइंग रीजन्स को मिला, ठीक है, सिर्फ स्टार्टिंग में यहीं पे मिला। सेकेंड फेज जो आपका ग्रीन रिवॉल्यूशन का था, जो आपका मिड 1975 से मिड 1970s मतलब से लेकर 1985 तक चला, इसमें एच बाई वी टेक्नोलॉजी जो है वो एक ज़्यादातर स्टेट्स तक उसको फैलाया गया और, और ज़्यादा variety of crops like rice और बाकी सब कुछ में शामिल किया गया, ठीक है। तो ये जो ग्रीन रिवोल्यूशन टेक्नोलॉजी का फैलाव इंडिया में हुआ, उसकी वजह से इंडिया ने फूड ग्रेन्स के मामले में आत्मनिर्भरता प्राप्त कर ली, यानी कि फूड ग्रेन्स के मामले में अब हम सेल्फ सफिशिएंट होने लगे। इंडिया अब किसी अमेरिका या फिर किसी और कंट्री की मर्सी पर नहीं रह गई थी अपनी फूड रिक्वायरमेंट्स के लिए। एग्रीकल्चर आउटपुट में जो ग्रोथ था वो बहुत ज़्यादा, आ, काफ़ी अच्छे लेवल पर पहुंच चुका था, लेकिन फिर भी वो इनफ नहीं था। यानी कि अभी भी जो इंक्रीज हुआ था फूड ग्रेन्स के प्रोडक्शन में, वो आपका फार्मर्स के द्वारा खुद ही कंज्यूम किया जा रहा है। फार्मर्स उनको खुद ही कंज्यूम कर रहे थे और instead of being sold to the market, यानी कि मार्केट में बेचने के लिए उसको अभी भी नहीं लाया जा रहा था, ठीक है। हाँ, सॉरी, जो हायर आउटपुट आपका रहता है उससे हमारी इकोनॉमी में ओवरऑल कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं हो रहा था। दूसरी तरफ अगर सब्सटेंशियल अमाउंट, ये जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस आपका ज्यादा बढ़ गया था, अगर एक सब्सटेंशियल अमाउंट इसका मार्केट में बेचा जाता फार्मर्स के द्वारा, तो जो हायर आउटपुट है वो हमारी इकोनॉमी में एक डिफरेंस क्रिएट करता, और जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का पोर्शन जो कि मार्केट में बेचा जा रहा था फार्मर्स के द्वारा, इसको कहा गया मार्केटेड सरप्लस। यानी कि भाई कुछ आपने जो है मान लीजिए आपने 50 किलो गेहूं उगाए टोटल, है ना, इसमें से आपने क्या किया भाई 30 किलो अपने कंजप्शन के लिए रख लिए और 20 किलो जो बचा है वो अपने मार्केट में बेचने के लिए तय कर दिए, ये हो जाता है मार्केटेड सरप्लस, ठीक है। तो ये गुड प्रोपोर्शन था आपका राइस का और वीट का जो ग्रीन रिवॉल्यूशन के दौरान पैदा किया गया, आपका सॉरी उगाया गया, वो मार्केटेड सरप्लस के तौर पे अब उपलब्ध होने लगा था। फार्मर्स जो है इसको मार्केट्स में यानी कि मंडियों में ले जाके बेचने लगे, ठीक है। इसकी वजह से जो फूड ग्रेन्स की प्राइस थी वो आपकी पहुंच होने लगी कम, क्योंकि अब हमारे पास फूड ग्रेन्स जो है वो ज्यादा होने लगा। तो भाई इससे क्या होता है, इससे जो लो इनकम ग्रुप्स थे, आप लो इनकम ग्रुप्स अपनी इनकम का एक ज्यादा परसेंटेज जो है खाने पे स्पेंड करने लगे। उनको इस डिक्लाइन से काफी ज्यादा फायदा हुआ क्योंकि खाद्यान्नों की कीमतों में काफी कमी आ गई थी। तो ग्रीन रिवोल्यूशन ने गवर्नमेंट को इनेबल किया कि वो सफिशिएंट अमाउंट ऑफ जो मार्केटेड सरप्लस है उसको किसानों से खरीद लें और खरीदने के बाद में ऐसे स्टॉक बना दें, ठीक है, ऐसे स्टॉक बना दें जिनको कभी भी फूड शॉर्टेज के टाइम यानी कि इमरजेंसी के टाइम पे इनको यूज किया जा सके, ठीक है। अब ग्रीन रिवॉल्यूशन से ओवरऑल नेशन को फायदा तो बहुत हुआ, टेक्नोलॉजी जो इन्वॉल्व थी उसमें, लेकिन बहुत सारे रिस्क जो थे आपके शामिल थे।
ठीक है, एक ऐसा रिस्क जो शामिल था वो ये पॉसिबिलिटी थी, इसकी वजह से जो आपके स्मॉल और बिग फार्मर्स हैं इनके बीच में डिस्पैरिटी आ जाएगी, आर्थिक असमानताएं और ज्यादा बढ़ेंगी, क्योंकि जो आपके बिग फार्मर्स हैं सिर्फ वही रिक्वायर्ड इनपुट्स खरीद सकते हैं, तो ज्यादा बेनिफिट्स ग्रीन रिवॉल्यूशन के उनको ही मिलेंगे। मोरओवर जो हाई यील्डिंग वेराइटीज क्रॉप्स थे, जो सीड्स थी, इनमें पेस्ट वगैरह जो रहते हैं, टिड्डे और कीट, कीटों वगैरह का ज़्यादा अटैक होता है, और स्मॉल फार्मर्स अगर इस तरह की टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर लेंगे तो अगर एक सिंगल पेस्ट अटैक होगा तो उसमें ही वो सब कुछ खो देंगे। लेकिन फॉर्चुनेटली आपके ऐसे जो फियर्स हैं वो सच साबित नहीं हुए, क्योंकि गवर्नमेंट ने बहुत सारे स्टेप्स की। गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने फार्मर्स को लो इंटरेस्ट रेट पे यानी कि कम ब्याज दरों पे इनको आपके पैसे लोन्स वगैरह अवेलेबल करवाए स्मॉल फार्मर्स को। इसके साथ साथ जो फर्टिलाइजर्स इनको उपलब्ध कराए उसमें काफ़ी ज़्यादा सब्सिडाइज रेट्स पे फर्टिलाइजर्स इनको दिए गए, ताकि स्मॉल फार्मर्स जो है वो भी अपनी नीडेड इनपुट्स की एक्सेस ले सकें। अब स्मॉल फार्मर्स जो है वो रिक्वायर्ड इनपुट्स को एक्वायर कर पा रहे थे, तो जो आउटपुट था स्मॉल फार्म्स पे वो आपके बड़े फार्म्स के बराबर होने लगा। ठीक है, जो बड़े फार्म्स पे हो रहा था धीरे धीरे करके होने लगा। तो ग्रीन रिवोल्यूशन से आपके स्मॉल के साथ साथ रिच फार्मर्स दोनों को ही फायदा पहुंचा। ये जो रिस्क था स्मॉल फार्मर्स का कि भाई जब पेस्ट अटैक होगा उनकी सारी फसल बर्बाद हो जाएगी, वो आपके अलग अलग सर्विसेज के दौरान आपकी एलिमिनेट कर दी गई, कम कर दी गई। जैसे कि गवर्नमेंट ने बहुत सारे रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है उनकी स्थापना की, ठीक है, ताकि इनकी हेल्प की जा सके। और इसके साथ साथ ये बात भी देखनी होगी हमें कि जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है उससे आपका सिर्फ रिच फार्मर्स को ही फायदा पहुंचता अगर स्टेट इसमें एक एक्सटेंसिव रोल नहीं प्ले करता तो, ठीक है, तो स्मॉल फार्मर्स को भी बड़ा बराबर फायदा पहुंचता। अब इस बीच में एक डिबेट आ जाती है सब्सिडी के ऊपर, है ना। इकोनॉमिक जस्टिफिकेशन सब्सिडीज का अगर आप देखेंगे एग्रीकल्चर में तो ये बहुत हॉटली डिबेटेड क्वेश्चंस है। अभी जो आपका डब्ल्यू टी ओ की जो कॉन्फ्रेंस हुई है, थर्टीन्थ मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हुई है आपकी, मेरे ख्याल से अबू धाबी में हुई है शायद। यहाँ पर इस कॉन्फ्रेंस में पीएसएच का जो इशू है यानी कि सब्सिडीज का जो इशू है वो काफ़ी प्रोमिनेंट तरीके से उठाया गया। मार्च 2024 के करंट अफेयर्स में आप इकोनॉमी वाले सेक्शन में जाइए, जो मैंने पीडीएफ शेयर की है, जो मैंने वीडियो शेयर किया है, उसमें इस डिबेट के ऊपर काफ़ी कुछ अच्छे से बताया गया है। प्लीज़ जाके इसको देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। तो इन जनरली सब लोगों ने इस चीज़ पे एग्री किया कि सब्सिडीज जो है, सब्सिडीज बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। क्यों क्यों ज़रूरी थी? क्योंकि नए एच वाई वी टेक्नोलॉजी जो फार्मर्स अडॉप्ट कर रहे थे, खासकर स्मॉल फार्मर्स जो आपके अडॉप्ट कर रहे थे, उनकी, उनको रिस्क फ्री करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। अब देखो, कोई भी नई टेक्नोलॉजी जब आपकी इशू की जाती है, आती है, तो उसको सब लोग एक रिस्क, रिस्क की बात है, काफ़ी खतरे भरा बात। तो सब्सिडीज इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी ताकि फार्मर्स को इनकरेज किया जाए कि आप नई टेक्नोलॉजी को टेस्ट तो करिए भाई, है ना, हम खतरा संभाल के रखें।
कुछ इकोनॉमिस्ट जो थे वो ये मानते थे कि एक बार ये टेक्नोलॉजी आपकी प्रॉफिटेबल वाली कैटेगरी में आ जाएगी, यानी कि एक बार किसानों का इस पे भरोसा आ जाएगा तो वाइडली अडॉप्ट कर ली जाएगी और सब्सिडीज को फिर हम धीरे धीरे क्या कर सकते हैं, फेज आउट कर सकते हैं। धीरे धीरे सब्सिडीज को भी हम बंद कर सकते हैं क्योंकि उनका पर्पस खत्म हो गया, जैसे कि आरक्षण के केस में हुआ था, ठीक है। लेकिन सब्सिडीज जो थी वो आपकी फार्मर्स को बेनिफिट करने के लिए थी, यानी कि एक substantial amount of fertiliser subsidy जो है वो आपके फर्टिलाइजर इंडस्ट्री को भी हेल्प कर रही थी। और फार्मर्स में देखा जाए तो सब्सिडी जो है वो आपके फार्मर्स को ऐसे प्रॉस्पेरस रीजन्स में जो फार्मर्स थे उनको ज्यादा हेल्प कर रही थी। तो इसीलिए ये आर्ग्यूमेंट सामने रखा गया कि फर्टिलाइजर सब्सिडीज को अब कंटिन्यू करने का कोई सेंस नहीं बनता, ये टारगेट ग्रुप जो है उसको बेनिफिट नहीं कर रही है और सरकार के फाइनेंसेस के ऊपर एक ह्यूज बर्डन की तरह काम कर रही है, ठीक है। तो दूसरी तरफ कुछ जो इकोनॉमिस्ट थे वो ये मानते थे गवर्नमेंट को सब्सिडीज को कंटिन्यू करना चाहिए क्योंकि इंडिया में जो फार्मिंग है ये काफी रिस्की बिजनेस है, ज्यादातर फार्मर्स आपके पुअर हैं और वो रिक्वायर्ड इनपुट्स को नहीं खरीद पाएंगे अगर उनको सब्सिडीज नहीं दी गई, ठीक है। सब्सिडीज को अगर आप खत्म कर रहे हैं तो उससे रिच और पुअर फार्मर्स के बीच में इनइक्वालिटीज आपकी बढ़ जाएंगी और इक्वालिटी का जो गोल है वो अधूरा रह जाएगा। तो एक्सपर्ट्स ने ये आर्ग्यू किया कि सब्सिडीज आपकी फर्टिलाइजर इंडस्ट्री को ज्यादा बेनिफिट कर रही है, बड़े फार्मर्स को ज्यादा बेनिफिट कर रही है, तो करेक्ट पॉलिसी उनको खत्म करना नहीं है, लेकिन ऐसे स्टेप्स लेना है जिससे ये इंश्योर हो सके कि जो आपके पुअर फार्मर्स हैं उनको भी इन बेनिफिट्स का पूरा का पूरा फायदा मिले, ठीक है। तो लेट नाइनटीन सिक्सटीज तक क्या हुआ कि इंडियन एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी आपकी इस सफिशिएंट लेवल तक बढ़ चुकी थी कि कंट्री जो है सेल्फ सफिशिएंट हो सके फूड ग्रेन्स के मामले में, ये एक अच्छी खासी अचीवमेंट थी। और निगेटिव साइड पे देखा जाए तो तकरीबन 65% कंट्री की पॉपुलेशन अभी भी एग्रीकल्चर में एम्प्लॉयड थी नाइनटीज नाइनटीज तक, जबकि हमारा प्रोडक्शन काफी कम था। तो इकोनॉमिस्ट जो है उन्होंने ये बोला कि अगर किसी नेशन को प्रॉस्पेरस होना है तो भाई जो जीडीपी का कंट्रीब्यूशन होता है, है ना, जो प्रोपोर्शन होता है जीडीपी का आपका जो एग्रीकल्चर के द्वारा इसमें कंट्रीब्यूट किया जा रहा है, एज वेल एज जो आपकी पॉपुलेशन जो वर्किंग सेक्टर में है, ये आपका क्या बोलते हैं डिक्लाइन करना चाहिए, ठीक है। अब 1950 से लेके नाइनटीज नाइनटीज तक क्या होता है, जो जीडीपी का आपका प्रोपोर्शन था जो एग्रीकल्चर के द्वारा कंट्रीब्यूट किया गया उसने डिक्लाइन किया सिग्निफिकेंटली, लेकिन जो पॉपुलेशन इसके ऊपर डिपेंड हो रही थी वो आपकी डिक्लाइन नहीं करी। यानी कि 1950 में हमारा 67.5% जीडीपी का कंट्रीब्यूशन था और 64.9 आपका नाइनटीज नाइनटीज में था, ठीक है। अब इतनी ज्यादा पॉपुलेशन, वर्किंग पॉपुलेशन जो है, लास्ट पॉपुलेशन जो है वो एग्रीकल्चर में इंगेज थी, हालांकि एग्रीकल्चर आउटपुट आपका ज्यादा नहीं था, यानी कि वो ज्यादा बढ़ना चाहिए था, लेकिन लोग अभी भी इसमें काम में लगे हुए थे। इसका सिंपल सा आंसर जो हमें सामने आता है वो ये कि इंडस्ट्रियल जो सेक्टर था भाई हमारा, ठीक है, और उसके साथ साथ जो सर्विस सेक्टर था, उन्होंने जो एग्रीकल्चर वाले लोग थे उनको प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं किया। तो इसकी वजह से इकोनॉमिक्स ने बोला कि अब हमारी जो पॉलिसीज 1950 से लेकर 1990 तक चली है ये काफी हद तक फेल रही है ना, ये लोगों को प्रॉपरली एब्जॉर्ब ही नहीं किया उन्होंने। फिर एक पॉइंट आता है प्राइस एज सिग्नल्स, यानी कि जो सामान आपका मार्केट में अवेलेबल रहता है, जो गुड्स आपके अवेलेबल रहते हैं मार्केट में, इनकी प्राइसेस कैसे डिटरमाइन की जाती है, है ना। सिंपल सी बात है भाई, प्राइसेस आपकी क्या बताती है, प्राइसेस किसी भी गुड्स की अवेलेबिलिटी के साथ के तौर पे बताती है भाई कि भाई ये सामान कितना आपका अवेलेबल है, है ना। कोई सामान कम अवेलेबल है तो उसकी प्राइस बढ़ जाएगी, कोई सामान ज़्यादा अवेलेबल है तो उसकी प्राइस आपकी कम हो जाएगी। अगर भाई कोई भी गुड हमारा स्कार्स है, यानी कि उसकी कमी है, तो प्राइसेस ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगे, है ना। और जो लोग इस गुड को यूज़ करते हैं वो क्या करेंगे, आपके एफिशिएंट डिसीजंस लेंगे कि भाई ये, ये हमें खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल हम टमाटर की बात करें, टोमेटो अभी आपको पता है डेढ़ सौ रुपये के जी तक पहुंच चुके थे पिछले कुछ दिनों में, सावन में इनकी रेट इतनी बढ़ जाती है। तो उस टाइम पे लोगों को ये देखना पड़ता है कि भाई हम टोमेटो ही यूज़ करें कि भाई हम खटाई को यूज़ करें, आमचूर वगैरह को यूज़ कर लें सब्जी को खट्टा बनाने के लिए, है ना, क्योंकि भाई टोमेटो तो बहुत ज़्यादा महंगे हैं। तो लोग एक एफिशिएंट क्या करते हैं, डिसीजन मेकिंग लेते हैं कि भाई ये यूज़ ना करके हम ये चीज़ यूज़ कर लें। अब जैसे कि क्या होता है कि फॉर एग्जाम्पल हम लेते हैं पानी, पानी की अगर प्राइस में बढ़ोतरी हो जाती है, है ना, तो क्या होगा भाई, इसकी सप्लाई भाई इसकी कम है, क्योंकि इसकी सप्लाई सरकार के द्वारा है, किसी के द्वारा कम की जा रही है, तो उसकी जो प्राइसेस है उसमें बढ़ोतरी हो जाती है। तो अब लोगों के पास एक इंसेंटिव आ जाता है कि भाई पानी को जो है और ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज़ किया जाए, यानी कि अब हो सकता है कि वो अपने गार्डन्स में ज़्यादा पानी देना बंद कर दें, अपनी गाड़ियों को पानी से डायरेक्ट धोना बंद कर दें, है ना, सिर्फ एक बाल्टी पानी लेके उसको धो रहे हैं ना कि पूरी लेजम वगैरह लगा के। तो ये खेल होता है, यानी कि जब भी किसी भी चीज़ की पेट्रोल की या फिर किसी और चीज़ की प्राइस बढ़ती है तो गवर्नमेंट पे ब्लेम डालना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन अगर जैसे पेट्रोल की प्राइसेस में बढ़ोतरी हो रही है तो इससे सिंपल से पता चलता है कि पेट्रोल की कमी आ चुकी है, ठीक है। और ये हमारे लिए भी एक, एक तरीके का फैक्टर आ जाता है कि भाई अब हम दूसरे अल्टरनेटिव सोर्सेज यूज़ कर सकते हैं, हमें ब्लेंडेड फ्यूल्स की तरफ ध्यान देना चाहिए, बायोफ्यूल्स की तरफ ध्यान, ध्यान देना चाहिए, ईवी व्हीकल्स की तरफ ध्यान देना चाहिए, वगैरह वगैरह। अब इसी में अंदर क्या आता है कि कुछ इकोनॉमिस्ट जो थे उन्होंने ये पॉइंट आउट किया कि सब्सिडीज जो है वो आपकी आ, क्या बोलते हैं, किसी भी गुड सामान है, इसकी जो सप्लाई हो रही है, इसकी सप्लाई हो रही है तो इसकी सप्लाई की प्राइसेस की तरफ इंडिकेट नहीं होने देती। इस स्पेसिफिक सामान की सप्लाई किस तरीके से हो रही है प्लस उसकी प्राइसेस क्या है, सब्सिडीज अगर इंट्रोड्यूस कर दी जाती है तो वो हमें इसके बारे में पता नहीं लगने देती। अब जैसे कि बात कर लीजिए इलेक्ट्रिसिटी और वाटर, अगर इसको सब्सिडाइज रेट पे या फ्री में उपलब्ध कराया जाता है तो इनको जनरल पब्लिक क्या करेगी, वेस्टफुली यूज करेगी, है ना। वो ये नहीं देख रही है कि सरकार को पानी की कितनी कॉस्ट पड़ रही है, इलेक्ट्रिसिटी की कितनी कॉस्ट पड़ रही है, क्योंकि भाई हमें तो फ्री में मिल रही है ना, हमारी सरकार तो हमें फ्री में दे रही है, तो हमें उसकी कमी से या उससे कुछ लेना देना नहीं है, हम उसको बेहताशा यूज़ करें।
फार्मर्स क्या करेंगे, वाटर इंटेंसिव जो क्रॉप्स होती हैं उनको उगाना स्टार्ट कर देंगे, जिनके अंदर बहुत ज़्यादा पानी लग रहा है, क्योंकि पानी तो भाई फ्री में सप्लाई किया जा रहा है, है ना। तो वाटर रिसोर्सेज उस रीजन में कम हो सकते हैं, लेकिन सरकार के द्वारा पानी क्योंकि अच्छे तरीके से अवेलेबल कराया जा रहा है, प्लस उसमें पैसा भी नहीं लग रहा है, तो ऑलरेडी जो आपके रिसोर्सेज स्कार्स हो चुके हैं वो और ज़्यादा खत्म हो जाएंगे। लेकिन अगर पानी की प्राइसेस लगा दी जाएंगी भाई कि भाई जिस हिसाब से उसमें कमी है उस हिसाब से उसकी रेट रख दी गई है कि भाई कमी है तो भाई ज़्यादा महंगा है, कमी नहीं है तो कम महंगा है, तो फार्मर्स आपकी उन स्पेसिफिक क्रॉप्स को कल्टीवेट करेंगे जो कि उस रीजन के लिए सुटेबल, ठीक है। उसी प्रकार फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड सब्सिडीज जो रहती हैं वो उनके ओवर यूज को बढ़ावा देती हैं, जो कि एनवायरनमेंट के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होते हैं। सब्सिडीज क्या करती हैं, सब्सिडीज एक इंसेंटिव देती हैं कि भाई आप रिसोर्सेज का वेस्टफुल यूज कर सकते हैं। तो सब्सिडीज को अगर हम इंसेंटिव्स के टर्म्स में देखें तो हम क्या, मतलब खुद से ही आप लोग ये चीज़ देख लीजिए कि इकोनॉमिक व्यू पॉइंट से अगर देखा जाए तो सब्सिडीज या फ्री इलेक्ट्रिसिटी या ऐसी कोई भी चीज़ किसी भी टारगेट ग्रुप को फ्री में उपलब्ध कराना कहाँ तक सही है। अब अगर हम बात करते हैं इंडस्ट्री और ट्रेड की, तो इकोनॉमिस्ट जो है उन्होंने ये देखा है कि जो आपके गरीब देश हैं, जो पुअर नेशंस हैं, वो तभी प्रोग्रेस कर सकते हैं जब उनका इंडस्ट्रियल सेक्टर जो हो वो बहुत तगड़ा हो, ठीक है। इंडस्ट्री क्या करती है, इंडस्ट्रियल सेक्टर आपको एम्प्लॉयमेंट उपलब्ध कराता है, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है। अगर आप एग्रीकल्चर के कंपेरिजन में देखें तो इंडस्ट्रीज वाला एम्प्लॉयमेंट आपका सीजनल नहीं होता और वो ज़्यादा स्टेबल होता है। ये मॉडर्नाइजेशन को प्रमोट करता है, ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी को प्रमोट करता है, और इसी रीजन की वजह से जो हमारे फाइव ईयर प्लान्स थे उन्होंने बहुत अपना अच्छा खासा जो एम्फेसिस है, फोकस है, वो इंडस्ट्रियल सेक्टर, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को दिया, है ना। इंडिपेंडेंस के टाइम पे भी जो इंडस्ट्रीज थी वो बहुत ज़्यादा नैरो थी और खासकर आपके कॉटन और जूट के जो भाई एरियाज थे वहाँ पर फोकस थी, ठीक है। आ, कुछ आपकी मैनेज्ड आयरन और स्टील फर्म्स को भी you know बनाया गया, एक आपके जमशेदपुर में थी, एक आपकी कोलकाता में थी, लेकिन हमें अपने इंडस्ट्रियल बेस को बढ़ाने की ज़रूरत थी, एक वैरायटी ऑफ इंडस्ट्रीज को लाने की ज़रूरत थी अगर हमें अपनी इकोनॉमी को प्रॉपर ग्रोथ देनी थी तो। तो इसमें क्या हुआ, इसमें आपका पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर्स का इंडियन इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में क्या रोल रहा। एक बड़ा क्वेश्चन जो हमारे पॉलिसी मेकर्स के सामने आया वो ये आया कि भाई गवर्नमेंट का और प्राइवेट सेक्टर का इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में क्या रोल होना चाहिए। इंडिपेंडेंस के टाइम में इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे उनके पास में इनफ कैपिटल नहीं था, ना तो इतनी मशीनरी थी, ना इतना पैसा था कि वो इन्वेस्टमेंट्स इंडस्ट्रियल वेंचर्स में कर सकें, है ना, जो Indian Economy को डेवलप करने के लिए ज़रूरी थे। और ना ही हमारा मार्केट भी इतना बड़ा था, वही मार्केट इतना बड़ा नहीं था हमारा कि अगर ऐसी चीज़ें बनाई जाए तो उनको कहाँ खपाया जाए, है ना। इंडस्ट्रियलिस्ट को इंकरेज किया जाए कि भाई आप मेजर प्रोजेक्ट्स को अंडरटेक कीजिए, हालांकि अगर आपके पास पैसा है तो, लेकिन मार्केट ही बढ़ानी था तो आप ऐसे सामान को कंज्यूम कहाँ कराओ, ठीक है।
तो इन्हीं रीजंस की वजह से जो आपकी गवर्नमेंट थी उन्होंने एक एक्सटेंसिव रोल प्ले करना स्टार्ट कर दिया कि इंडस्ट्रियल सेक्टर को जो है वो हम प्रमोट करें, ठीक है। इसके साथ साथ Indian Economy को डेवलप करने का डिसीजन भी लिया गया सोशलिस्ट लाइन पे, जिसकी हम पहले ही ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ठीक है। सोशलिस्ट लाइन्स पे हमारी जो पॉलिसी होगी गवर्नमेंट की वो बनाई जाएगी, यानी कि आपकी इकोनॉमी को गवर्नमेंट के द्वारा, आ, बेसिकली कंट्रोल किया जाएगा और सेकंड फाइव ईयर प्लान में इसके बारे में स्पेसिफिक बताया गया है, है ना। तो जो पॉलिसीज थी प्राइवेट सेक्टर की वो आपकी क्या होंगी, प्राइवेट सेक्टर की पॉलिसीज पब्लिक सेक्टर के पीछे पीछे चलेंगी, उसको फॉलो करेंगी, पब्लिक सेक्टर लीड करेगा। तो यहाँ पर हमारा आता है इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन 1956, यानी कि स्टेट आपकी इकोनॉमी को कंट्रोल करेगा। इस गोल को फॉलो करते हुए इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन 1956 अडॉप्ट की गई। ये जो रेजोल्यूशन था ये आपका सेकंड फाइव ईयर प्लान के ऊपर बेस्ड था, ठीक है, जिसके द्वारा हमारी एक सोशलिस्ट पैटर्न ऑफ सोसाइटी का निर्माण करने की कोशिश की गई। इस रेजोल्यूशन ने इंडस्ट्रीज को तीन कैटेगरीज में क्लासिफाई किया। पहली जो कैटेगरी आ जाती है यानी कि शेड्यूल्ड ए, यहाँ पर जो इंडस्ट्रीज होंगी उनको सरकार के द्वारा एक्सक्लूसिवली ओन किया जाएगा, सिर्फ सरकार के हाथों में रहेंगी। शेड्यूल बी वाली आ जाती है, इसमें कुछ बारह की अराउंड इंडस्ट्रीज जो थी वो भी आपकी स्टेट के द्वारा ओन्ड थी, ठीक है। इसमें यानी कि प्राइवेट सेक्टर जो है वो मदद पूरी पूरी स्टेट की कर सकता था, वो भी पार्टिसिपेट कर सकता था, ठीक है। गवर्नमेंट सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगी नए यूनिट्स को स्टार्ट कर रही। और थर्ड यानी कि शेड्यूल सी आ जाता है, इसमें रिमेनिंग इंडस्ट्रीज आ जाती है जो कि आपकी प्राइवेट सेक्टर के लिए छोड़ दी गई, ठीक है। अब हालाँकि ये जो कैटेगरी जो थी इंडस्ट्रीज की ये प्राइवेट सेक्टर्स तक भी छोड़ दी गई थी, लेकिन ये सेक्टर भी आपका स्टेट कंट्रोल में बहुत सारे मेथड्स के द्वारा रखा गया, ठीक है। किसके द्वारा? एक लाइसेंसेस का सिस्टम था, लाइसेंसेस का सिस्टम डेवलप किया गया जिसको लाइसेंस राज के नाम से भी जाना जाता है, लाइसेंस राज, परमिट राज। अगर आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी होगी पहले तो आपने ये वर्ड सुने होंगे। यानी कि इसमें सिंपल सा बात बोल दी गई थी कि भाई कोई भी नई इंडस्ट्री जो है वो आपकी अलाउ नहीं की जाएगी जब तक आप गवर्नमेंट से लाइसेंस ना ले लें, ठीक है। इसके साथ साथ इस पॉलिसी का यूज आपका किया गया कि भाई जो हमारे बैकवर्ड रीजन्स हैं वहां पर आप इंडस्ट्रीज लगाएं, वहां पर इंडस्ट्रीज को प्रमोट करने के लिए इस पॉलिसी का यूज किया गया, क्योंकि बैकवर्ड रीजन्स में अगर आप इंडस्ट्रीज लगाना चाहते हैं तो इंडस्ट्रियल यूनिट लगाने का लाइसेंस आपको बहुत ईजिली मिल जाता अगर आप इकोनॉमिकली बैकवर्ड एरियाज में इनको लगा रहे हैं। इसके साथ साथ ऐसी यूनिट्स को कुछ अलग अलग कंसेशंस भी दिए गए, है ना। कंसेशंस कैसे दिए गए? ऐसे दिए गए कि भाई आपको टैक्स बेनिफिट दे दिया गया अगर आप किसी पिछड़े इलाके में कुछ अपनी यूनिट्स वगैरह लगाएंगे। इलेक्ट्रिसिटी जो है वो आपको सब्सिडाइज रेट्स पे दी जाने लगी, लोअर टैरिफ पे दी जाने लगी। पर्पस सिंपल सा था कि रीजनल इक्वालिटी को बढ़ावा देना, ठीक है।
अब इसके साथ साथ जो आपकी एग्जिस्टिंग इंडस्ट्रीज थी, जो ऑलरेडी आपकी एग्जिस्ट कर रही थी इंडस्ट्रीज, इनके मामले में भी बहुत सारे लाइसेंसेस के सिस्टम लगाए गए थे कि भाई अगर आपको अपना आउटपुट बढ़ाना है, अगर आपको अपना प्रोडक्शन बढ़ाना है, या फिर आपको अपने प्रोडक्शन में और ज़्यादा प्रोडक्ट्स ऐड करने हैं, यानी कि डाइवर्सिफाई करना है उसको, तो भी आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा, आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा, ठीक है। तो बेसिकली क्या काम था इसमें, इसमें होता क्या था, फॉर एग्जांपल हम पुरानी स्कूटर्स की बात कर लें, उस टाइम पे स्कूटर्स अगर मान लीजिए दिन के दस आपके प्रोड्यूस हो, आ, सरकार ने अलाउ कर रखा है और कैपेसिटी बढ़ गई है सौ की, लेकिन सरकार ने दस कर रखा है तो भाई दस ही अलाउ होंगे। आपको स्कूटर चाहिए तो आपको साल दो साल का वेट करना पड़ता था। ये भाई लाइसेंस राज का खेल था, ठीक है। मतलब बहुत सारी चीज़ों में ऐसा होता था, सिर्फ स्कूटर्स के मामले में नहीं कहूँगा, कार्स और बाकी जो प्रोडक्ट्स होते थे सबके मामले में यही था कि भाई प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ चुकी है लेकिन सरकार ने सिर्फ उतने ही अलाउ किए तो उससे दिक्कतें हो जाती थी। बेसिकली सरकार का ये कहना था इससे हम क्या करना चाहते हैं कि भाई जो क्वांटिटी ऑफ गुड्स आपके प्रोड्यूस किए जा रहे हैं वो इकोनॉमी की रिक्वायरमेंट से ज़्यादा ना हो, लेकिन इकोनॉमी को तो चाहिए था भाई, इकोनॉमी को तो चाहिए था। तो लाइसेंस टू एक्सपेंड प्रोडक्शन तभी दिया जाता था गवर्नमेंट के द्वारा अगर इकोनॉमी को एक लार्जर क्वांटिटी ऑफ गुड्स की जरूरत होती थी गवर्नमेंट की नज़रों में। फिर उसके बाद स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की बात करते हैं तो 1955 में विलेज और स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज कमेटी आपकी का गठन किया गया, जिसको कर्वे कमेटी के नाम से जाना गया, ठीक है। इन्होंने कुछ पॉसिबिलिटीज की बात की कि भाई स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को हम रूरल डेवलपमेंट के लिए यूज कर सकते हैं। अब ये स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की जो डेफिनेशन है ये आपकी आ जाती है कि भाई मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट किसी यूनिट पे आप कितना कर सकते हैं, किसी यूनिट के एसेट्स पे मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट कितना कर सकते हैं। विथ टाइम ये लिमिट आपकी बदलती रही है। 1950s की बात करें तो एक स्मॉल स्केल इंडस्ट्रियल यूनिट आपकी वो होती थी जिसपे मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट पाँच लाख रुपए का किया जा सकता था। एट प्रेजेंट आपकी शायद एक करोड़ के आसपास जो है वो लिमिट पहुंच चुकी है। ऐसा माना गया कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज जो है वो ज्यादा लेबर इंटेंसिव है ना, इनमें लेबर आपका ज्यादा यूज होता है, तो भाई ये आपके ज्यादा लेबर्स को यूज करेंगी लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज के कंपैरिजन में, तो ज्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेंगी। लेकिन ये जो इंडस्ट्रीज थी ये बड़ी इंडस्ट्रियल फर्म्स के साथ कम्पीट नहीं कर सकती थी, तो उसकी ये मतलब ऑब्वियस चीज थी कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज का जो डेवलपमेंट है वो आपका तभी किया जा सकता है जब बड़ी फर्म से इनको शील्ड किया जाए, यानी कि बचाया जाए। तो इस पर्पस के लिए कुछ आपके स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स थे, एक बहुत वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स थे, उनको रिजर्व कर दिया गया कि इनको तो भाई आपका जो है सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज है वही बनाई, ठीक है। और क्राइटेरिया रिजर्वेशन के ये थे कि भाई आ, क्या बोलते हैं इन आ, क्या बोलते हैं इन यूनिट्स की जो गुड्स को मैन्युफैक्चर करने की एबिलिटी थी, ठीक है, इनको कंसेशन भी दिए गए, लोअर एक्साइज ड्यूटी वगैरह, बैंक लोन वगैरह दिए गए लोअर इंटरेस्ट रेट पे, ऐसे कुछ कंसेशन दिए गए।
अब उसके बाद आती है ट्रेड पॉलिसी यानी कि इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन। तो इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो इंडिया ने अडॉप्ट की वो हमारी ट्रेड पॉलिसी, पॉलिसी के साथ काफी क्लोजली आपके रिलेटेड थी। यानी देखो पहले सात प्लान्स के दौरान क्या हुआ, हमारा जो ट्रेड था उसका एक सिंगल कैरेक्टरिस्टिक देखा जा सकता था, इसको कहते थे इनवर्ड लुकिंग ट्रेड स्ट्रेटेजी। ठीक है, यानी कि अंदर की तरफ ही हमारी ट्रेड स्ट्रेटेजी झुकी हुई है। टेक्निकली इसको इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के नाम से जाना है। ठीक है, इस पॉलिसी का सिंपल सा एम था कि भाई जो हम इंपोर्ट्स मंगा रहे हैं बाहर से, जो बाहर से हमारे इंपोर्ट्स आ रहे हैं, इनको सब्स्टिट्यूट करना है, इनको भाई हमें रिप्लेस कर देना है। किससे रिप्लेस कर देना है? इसको हमें डोमेस्टिक प्रोडक्शन से आपका रिप्लेस कर देना है। फॉर एग्जाम्पल जो, अ, कोई भी चीज़ है, कोई भी व्हीकल्स हैं, आप उनको बाहर वाली कंट्री से इंपोर्ट कर रहे हैं, उसकी जगह हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को इनकरेज किया जाए कि भाई आप इंडिया में ही इनको प्रोड्यूस कीजिए। तो इस पॉलिसी के साथ गवर्नमेंट ने डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज को फॉरेन कंपटीशन से जो है वो बचाने का काम कर दिया कि भाई फॉरेन कंपटीशन से हम आपको बचा के रखेंगे। ठीक है, प्रोडक्शन प्रोटेक्शन जो आपका इंपोर्ट से दिया गया वो दो तरीके से आया, एक तो आया टैरिफ्स के फॉर्म में और दूसरा आया कोटास के। ठीक है, टैरिफ का मतलब होता है जो टैक्स आपका इंपोर्टेड गुड्स पे लगा दिया जाए। बाहर से आपका, आप कोई भी सामान मंगा रहे हैं उस पर बहुत ज्यादा टैक्स लगा दिए। फॉर एग्जाम्पल आप कोई आईफोन मंगा रहे हैं, एक लाख का आपका आईफोन पड़ रहा है, पचास हजार का तो भाई सरकार ने उस पर टैक्स लगा दिया है ना। उसके बदले में अगर आप इंडिया पे कोई सामान लेंगे, आईफोन के लिए कोई दूसरा फोन लेंगे, तो वो आपका टोटल हो सकता है अस्सी हजार का ही पड़ जाए। तो मतलब ये कंपेरेटिव बेनिफिट और लॉस वाली चीज आ जाती है। तो इम्पोर्टेड जो गुड्स थे आपके, उनको और ज्यादा महँगा कर दिया गया, उनके यूज को डिस्करेज किया गया और कोटास आपके लगा दिए गए, यानी कि क्वांटिटी ऑफ गुड्स जो आप इंपोर्ट कर सकते थे। ऐसा नहीं था कि भाई आप चलो डेढ़ लाख देने में सक्षम है तो आपने जितने चाहे आईफोन मंगा दिए, नहीं, इसके ऊपर भी लिमिट लगा दी गई, कोटा लगा दिया गया कि भाई महीने में आप सिर्फ दो ही आईफोन मंगा सकते हैं या महीने में आप एक ही आईफोन इंपोर्ट कर सकते हैं, ऐसा। ठीक है, तो ये टैरिफ्स और कोटास का जो अफेक्ट था, इसका सिंपल सा एम था कि हमें इंपोर्ट जो है इनको रिस्ट्रिक्ट करना है, इनको कम से कम करना है और हमारे डोमेस्टिक फर्म्स जो है उनको फॉरेन कॉम्पिटिशन से बचाना है। ठीक है, तो ये जो पॉलिसीज, पॉलिसी ऑफ प्रोटेक्शन थी, ये बेसिकली इस आइडिया पे बेस्ड थी कि जो डेवलपिंग कंट्रीज की इंडस्ट्रीज होती हैं वो एक ऐसी पोजीशन में नहीं होती है कि वो कम्पीट कर सकें डेवलप्ड इकोनॉमीज के द्वारा प्रोड्यूस किए गए गुड्स से। ये एज्यूम किया गया कि डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज जो है अगर उनको प्रोटेक्ट किया जाएगा तो वो धीरे-धीरे कॉम्पीट करना आपका सीख जाएँगी in due course of time. ठीक है, प्लानर्स को इस बात का भी डर था कि भाई जो हमारा फॉरेन एक्सचेंज है, फॉरेन एक्सचेंज तो भाई समझते हैं ना आप लोग, फॉरेन एक्सचेंज यानी कि डॉलर्स के फॉर्म में या दूसरे फॉर्म में जो हमारे पास है वो आपका खर्च किया जाएगा इंपोर्ट पे। क्योंकि अब देखो सीधी सी बात है, आप बाहर की किसी कंट्री से अगर कोई सामान मंगा रहे हो, फॉर एग्जांपल आप यूएस से तो कोई सामान मंगा रहे हो, तो आप उनको रुपए में पेमेंट नहीं करोगे, आप उनको डॉलर्स में पेमेंट करोगे। और ये जो फॉरेक्स का जो रिजर्व होता है, फॉरेन एक्सचेंज रहता है, ये हमारे बैंक्स के पास रहता है, आरबीआई वगैरह के पास में। तो भाई अगर आपको कोई सामान इसे खरीदना है तो भाई हमारा डॉलर वहाँ खर्च होगा। तुम्हारे प्लानर्स को ये भी डर था कि भाई हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज है वो लग्जरी गुड्स के इम्पोर्ट पे खर्च कर दिया जाएगा अगर कोई रिस्ट्रिक्शंस उनके इम्पोर्ट पे नहीं लगाए गए, ठीक है। तो इसके साथ साथ किसी तरह का एफर्ट जो है हमारी एक्सपोर्ट यूनिट को, अब देखो इंपोर्ट पे तो भाई आपने लिमिट लगा दी, लेकिन कम से कम एक्सपोर्ट पे तो आपको जो है वो करना चाहिए ना कि भाई हम अपना सामान तो कम से कम बाहर भेजें। तो मिड नाइनटीन एटीज़ तक एक्सपोर्ट्स को कोई सीरियस थॉट नहीं दिया गया कि हम अपना जितना ज़्यादा हो सके सामान बाहर भेजें और फॉरेन अर्निंग्स कमाएं। तो इफेक्ट्स क्या रहा पॉलिसीज का और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, यानी कि जो इंडिया का इंडस्ट्रियल सेक्टर था पहले सात प्लान्स में उसने कुछ इंप्रेसिव कारनामे भी करके दिखाए। यानी कि जो जीडीपी का भाई हमारा प्रोपोर्शन था जो इंडस्ट्रियल सेक्टर के द्वारा कंट्रीब्यूट किया जा रहा था वो आपका 1950, 1951 से आ, आपका 1990, 1991 में काफ़ी बढ़ गया। यानी कि इस दौरान भाई जो हमारा था वो 13% था और इस दौरान जो है आपका 24.6% आपका बढ़ गया था, ठीक है। ये जो इंडस्ट्री का शेयर था जीडीपी में ये बढ़ रहा एक इंपॉर्टेंट इंडिकेटर था कि भाई देश में डेवलपमेंट हो रहा है, ठीक है। 6% की annual growth rate industrial sector में आपकी इस पीरियड में देखी गई, जो कि बहुत ज्यादा कमेंडेबल थी, ठीक है। इंडियन इंडस्ट्री अब आपकी सिर्फ कॉटन टेक्सटाइल्स पे और जूट पे फोकस नहीं थी, हमारा जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो आपका 1990 तक काफी ज्यादा डाइवर्सिफाई हो चुका था, खासकर पब्लिक सेक्टर की वजह से, ठीक है। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को प्रमोट किया गया, उससे ऐसे लोगों को बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिली जिनके पास इतना ज्यादा कैपिटल नहीं था कि वो लार्ज फर्म्स आपकी स्टार्ट कर सकें बिजनेसेस बढ़ाने के लिए। फॉरेन कंपटीशन से जो प्रोटेक्शन दिया गया था हमारी इंडिजिनस इंडस्ट्रीज को, इससे कुछ हमारे एरियाज थे इलेक्ट्रॉनिक्स के, ऑटोमोबाइल सेक्टर्स के, वो आपके अच्छे तरीके से डेवलप भी हुए। अब इसके जो कंट्रीब्यूशन किया गया भाई आपका पब्लिक सेक्टर के द्वारा इंडिया के इकोनॉमी की ग्रोथ में, उसके साथ साथ कुछ इकोनॉमिस्ट जो हैं वो आपकी क्रिटिसिज्म भी करते हैं, वो काफी ज्यादा क्रिटिकल रहे इंडिया की पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की परफॉर्मेंस। देखो स्टार्टिंग में क्या बोला गया था, स्टार्टिंग में ये बोला गया था कि पब्लिक सेक्टर जो है वो हमें चाहिए ही चाहिए, ठीक है। और अब ये समझा जाने लगा था कि जो स्टेट एंटरप्राइजेस हैं उनको सर्टेन गुड्स और सर्विसेज जो हैं उनका प्रोडक्शन करते ही रहना चाहिए, यानी कि मोनोपोली उनकी होनी चाहिए कि सिर्फ वही प्रोड्यूस करेंगे, ऐसा बोला जाने लगा। हालांकि इसकी रिक्वायरमेंट अब रह नहीं गई। जैसे कि अगर हम टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज की बात करें तो इसमें एमटीएनएल और बीएसएनएल आपकी एकमात्र मेरे ख्याल से लीड करती थी उस टाइम, ठीक है।
तो ये जो इंडस्ट्री है इसको आपका पब्लिक सेक्टर के लिए ही रिजर्व रखा गया कि भाई इसको तो सिर्फ सरकारी कंपनी ही चलाए। ये रियलाइज किया जा चुका था कि अब आपके प्राइवेट प्लेयर्स जो हैं वो सामने आ चुके हैं, रिलायंस वगैरह, आइडिया वगैरह, वोडाफोन, इस एयरटेल वगैरह, भारती एयरटेल वगैरह, ये सब आ चुके हैं और ये भी ये फैसिलिटीज अवेलेबल करा सकते हैं। अब कंपटीशन नहीं था तो उसकी वजह से लेट नाइन्टीज नाइन्टीज तक भी किसी को टेलीफोन कनेक्शन चाहिए होता था तो काफ़ी ज़्यादा वेट करना पड़ता था, क्योंकि कंपनी तो हमारी एक दो ही थी, वो भी सरकारी ओन्ड थी और वो अपने हिसाब से काम करती थी। दूसरा इंस्टेंस आ जाता है आपका मॉडर्न ब्रेड का, ठीक है। ब्रेड मैन्युफैक्चरिंग फर्म थी और आप यकीन नहीं करेंगे प्राइवेट सेक्टर जो है वो उस टाइम पे ब्रेड मैन्युफैक्चर नहीं कर सकता था। 2001 में इस फर्म को आपका प्राइवेट सेक्टर को फिर बेचा गया। उससे पहले ये देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइज, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी इंडस्ट्रीज थी जिनको प्राइवेट सेक्टर अच्छे से टैकल कर सकते थे, लेकिन उनको सिर्फ गवर्नमेंट के लिए रखा गया और गवर्नमेंट उनको एक सफेद हाथी की तरह पालती रही। सफेद हाथी के तौर पे यानी कि इन पे खर्चा होता रहा और सरकार खर्चा करती रही, क्योंकि बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व थे, एम्प्लॉयड थे। इसमें आपकी एच एम टी की घड़ियों की बात कर लें, एम्बेसडर्स कार्स के हम प्रोडक्शंस की बात कर लें, ये सारे के सारे के एग्जाम्पल्स इनके आ जाते हैं। अब पॉइंट ये आता है कि भाई प्लान्ड डेवलपमेंट और इकोनॉमी के 40 साल बाद भी आपका कोई भी डिस्टिंक्शन अभी तक क्लियर नहीं हो पाया था। पहला ये कि क्या पब्लिक सेक्टर अकेला कर सकता है, दूसरा ये कि क्या प्राइवेट सेक्टर भी कर सकता है, क्योंकि अभी तक देखा जाए तो पब्लिक सेक्टर जो है सिर्फ वही नेशनल डिफेंस के मामले में काम कर रहा था, ठीक है। लेकिन अब अगर आप देखेंगे तो प्राइवेट सेक्टर भी डिफेंस के सेक्टर्स में आ चुका है, ठीक है। अब एक और एग्जांपल देख लें कि भाई प्राइवेट सेक्टर आपके होटल्स वगैरह को मैनेज अच्छे से कर सकता है, लेकिन गवर्नमेंट भी भाई आपके होटल जो है वो चला रही है, जबकि ऐसी कोई नीड है नहीं, ठीक है। तो इसकी वजह से बहुत सारे स्कॉलर्स ने ये आर्गुमेंट दिया कि स्टेट को उन एरिया से बाहर निकल जाना चाहिए जिनको प्राइवेट सेक्टर अच्छे से मैनेज कर सकते हैं, मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट को अपने रिसोर्सेज को उन इंपॉर्टेंट सर्विसेज पे कंसंट्रेट करना चाहिए जहां पर प्राइवेट सेक्टर आपकी कोई सर्विसेज प्रोवाइड नहीं कर सकता, ठीक है। तो बहुत सारे पब्लिक सेक्टर फर्म्स जो हैं, public sector enterprises, public sector firms हैं, उनको बहुत ज्यादा ह्यूज लॉसेस का सामना करना पड़ा, ठीक है। लेकिन वो फिर भी फंक्शन करते रहे, क्यों? क्योंकि किसी भी गवर्नमेंट अंडरटेकिंग को बंद करने का मतलब ये था कि भाई बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट खत्म हो जाएगा, भले ही वो नेशन के लिमिटेड रिसोर्सेज को खर्च कर रहा हो। लेकिन इसका ये मतलब ये नहीं है कि भाई प्राइवेट फर्म्स आपकी हमेशा फायदे में ही रहती हैं। बहुत सारी पब्लिक सेक्टर फर्म्स जो हैं वो ओरिजिनली आपकी प्राइवेट फर्म्स हुआ करती थी। ऐसी प्राइवेट फर्म्स जो बंद होने की कगार पे थी उनको क्या कर दिया गया, उनको पब्लिक सेक्टर फर्म्स में कन्वर्ट कर दिया गया, उनको नेशनलाइज कर दिया गया, ताकि इनके अंदर जो लोग काम कर रहे हैं वर्कर्स की आपकी जॉब्स को प्रोटेक्ट किया जा सके, ठीक है। लेकिन अगर आप प्राइवेट सेक्टर की बात करेंगे तो कोई भी ऐसी प्राइवेट फर्म जो लॉस मेकिंग है उसको ज़्यादा टाइम तक चलाया नहीं जाता, है ना, रिसोर्सेज को वेस्ट नहीं किया जाता, उसको लॉसेस के आ, होते रहने के बाद भी चलाया नहीं जाता। जैसे पिट्स पिलानी का अभी एक स्टार्टअप है वो लॉस में पहुंच गया, तो उन जो आपके स्टार्टअप वाले वेंचर वाले बंदे थे उन्होंने क्या किया कि इसके जो इन्वेस्टर्स थे उनको उनका पैसा लौटा दिया और उन्होंने बोला कि भाई हम नए उस पर काम करेंगे, नए you know product पे काम करेंगे, किसी नए वेंचर पे काम करेंगे। तो एक प्रोमिनेंट एग्जाम्पल है कि भाई प्राइवेट फर्म्स अगर आपकी लॉस में पहुंच भी जाती है तो भी वो आपकी चलती नहीं रहे, ठीक है। अब उसके बाद में क्या था, इसमें जो लाइसेंस की मैं आपको बात बता रहा था कि जो लाइसेंस की नीड थी ना उसको बहुत सारे इंडस्ट्रियल हाउसेज ने मिसयूज भी किया। जैसे कोई बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट क्या करता था भाई आपका आ, किसी आ, नई फर्म को स्टार्ट करने का लाइसेंस भी ले लेता था, इसके साथ साथ कॉम्पिटिटर्स को भी नई फर्म्स को स्टार्ट करने से रोकता था, क्योंकि लाइसेंस उन्होंने ले लिया है तो वो लाइसेंस ज़्यादा लोगों को दिया भी नहीं जाता था। एक्सेसिव रेगुलेशन जो था इसको ही कहा गया आपका परमिट लाइसेंस राज, ठीक है। इसके द्वारा सर्टेन फर्म्स को आपका ज़्यादा एफिशिएंट होने से रोका गया और ज़्यादातर इंडस्ट्रियलिस्ट का जो टाइम था वो लाइसेंस को ऑब्टेन करने में निकल जाता था, लॉबिंग करने में निकल जाता था कंसर्न मिनिस्ट्रीज या मंत्रालय के साथ में, रादर देन अपने प्रोडक्ट्स को इंप्रूव करने के लिए। सेकेंड लास्ट चीज आती है कि फॉरेन कंपटीशन से जो भाई हमारी डोमेस्टिक कंपनीज को बचाया गया है ना, फॉरेन कंपटीशन से जो भाई हमारा प्रोटेक्शन दिया गया इनको, इसको भी क्रिटिसाइज किया गया, इस ग्राउंड पे क्रिटिसाइज किया गया कि भाई ये आपकी हार्म ज्यादा कर रहा था, फायदा कम पहुंचा रहा था, इसके बाद भी इसको कंटिन्यू किया गया। अब क्योंकि इंपोर्ट्स पे आपको जैसे मैंने बताया भाई बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस थे, है ना, तो इंडियन कंज्यूमर्स को वही चीजें परचेज करनी पड़ती थी जो भी इंडियन प्रोड्यूसर्स उनको उपलब्ध कराते थे। सीधी सी बात है, कोई चॉइस ही नहीं थी ना, बाहर से इंपोर्ट करना इतना महंगा था भाई, आप सिंपल जीन्स तक भी बाहर से इंपोर्ट नहीं कर सकते थे, बहुत मुश्किल था, ठीक है। तो इंडियन प्रोड्यूसर्स जो भी आपके प्रोड्यूस कर रहे हैं आपको वो खरीदना था। अब ये प्रोड्यूसर्स इस चीज के साथ अवेयर थे कि भाई इनके हाथ में एक कैप्टिव मार्केट है, कैप्टिव मार्केट यानी कि बंधक मार्केट, इस मार्केट, ये मार्केट इनके कब्जे में है, है ना। इनको अच्छी क्वालिटी की चीजें प्रोड्यूस करने का कोई इंसेंटिव नहीं मिलने वाला, क्योंकि लोग खरीदेंगे ही खरीदेंगे। आप अपनी क्वालिटी क्यों इंप्रूव करोगे जब आप लो क्वालिटी के आइटम्स को हाई प्राइस पे बेच सकते हो, ठीक है। तो कंपटीशन जो आपका इंपोर्ट फोर्सेस से होना चाहिए था उससे वो नहीं हो पाया, हमारे प्रोड्यूसर ज्यादा एफिशिएंट हो जाते, ठीक है। कुछ इकोनॉमिस्ट ने ये भी बोला कि पब्लिक सेक्टर जो है वो प्रॉफिट अर्न करने के लिए नहीं बना, वो वेलफेयर के लिए बना, ठीक है, वो वेलफेयर प्रमोट करने के लिए बना है। तो पब्लिक सेक्टर फर्म्स जो है उनको भी भाई आप इस बेसिस पे एवेल्युएट कर सकते थे कि भाई वो कितना कंट्रीब्यूट करते हैं लोगों की भलाई के लिए, ना कि इस बेसिस पे कि वो कितना प्रॉफिट अर्न करते हैं।
प्रोटेक्शन के मामले में देखें तो कुछ इकोनॉमिस्ट ने ये कहा कि भाई हमें अपने प्रोड्यूसर्स को जो है फॉरेन कंपटीशन से बचाना चाहिए, जब तक बचाना चाहिए जब तक कि रिच नेशंस भी ऐसा करते आ रहे हैं। इन सारे कंफ्लिक्ट्स को देखते हुए इकोनॉमिस्ट ने क्या बोला कि भाई हमारी पॉलिसीज में एक बहुत बड़ा चेंज होना चाहिए और बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी, इसकी वजह से हमारी नई इकोनॉमिक पॉलिसी 1991 में इंट्रोड्यूस की गई। अब अगर हम ओवरऑल कंक्लूजन देखें तो जो Indian Economy की प्रोग्रेस थी वो पहले सात फाइव ईयर प्लान्स के दौरान काफ़ी इंप्रेसिव रही, ठीक ठाक रही, ठीक है। हमारी इंडस्ट्रीज जो है वो काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड हो गई, यानी कि हमारे प्रोडक्ट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए। इंडिपेंडेंस के साथ अगर हम कंपेयर करें तो हम और ज़्यादा सेल्फ सफिशिएंट हो गए फूड प्रोडक्शंस के मामले में, ग्रीन रिवोल्यूशन की वजह से, ठीक है। इसके साथ साथ जो लैंड रिफॉर्म्स थे उसकी वजह से जमींदारी सिस्टम हटा। इंडस्ट्रियल सेक्टर में इकोनॉमिस्ट जो है वो इस चीज़ से डिससेटिस्फाइड रहे कि पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस की परफॉर्मेंस नहीं बढ़ी है। एक्सेसिव गवर्नमेंट रेगुलेशन की वजह से एंटरप्रेन्योरशिप जो है वो आपकी ज़्यादा नहीं बढ़ पाई। सेल्फ रिलायंस के नाम पर इंडियन प्रोड्यूसर्स को बचाया गया फॉरेन कंपटीशन से और इसकी वजह से उनको एक इंसेंटिव नहीं मिला कि वो अपनी गुड्स की क्वालिटी को इम्प्रूव करें। और इसी वजह से भी आज के टाइम में देखा जाए तो इंडिया मेड प्रोडक्ट्स इतने ज़्यादा हाई क्वालिटी के नहीं हैं बहुत जगह पर। इंडियन पॉलिसीज मतलब ओवरऑल देखा जाए तो वो इनवर्ड ओरिएंटेड रही, ठीक है, उनका झुकाव भीतरी ही रहा और एक स्ट्रॉन्ग एक्सपोर्ट सेक्टर डेवलप करने में हम नाकाम रहे। रिफॉर्म की जरूरत थी इकोनॉमिक पॉलिसी में, वाइडली फेल्ट की गई ग्लोबल इकोनॉमिक सिनेरियोज को देखते हुए और उसकी वजह से नई इकोनॉमिक पॉलिसी 1991 में आई। इससे हमारी इकोनॉमी को और ज़्यादा एफिशिएंट बनाया गया। तो फिर कल हम बाकी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद एलपीजी रिफॉर्म्स वगैरह भी आएंगे। I hope आप लोगों को सबको समझ में आ रहा होगा। और जैसा मैंने स्टार्टिंग में रिपीट किया तो मैं दोबारा से बता दूं कि भाई ये जो आपके लेक्चर्स हैं ना, ये आपके सफिशिएंट रहेंगे, CDS के लिए सफिशिएंट रहेंगे, CAPF AC का जो अगला एग्जाम होगा तब तक के लिए भी सफिशिएंट रहेंगे, अगर आज के पेपर में कुछ बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं किए जाते हैं यूपीएससी के द्वारा, ठीक है। तो ये चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, सीधी सी बात है, आप इनके रिलाई कर सकते हैं। प्लस CDS ड्राइव में जाइए, एमसीक्यूज मिल जाएंगे, उनको प्रैक्टिस कीजिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो मैंने CAPF के अपलोड किए हैं और एक वीक बाद CDS के भी अपलोड कर दूंगा, इनको प्रैक्टिस कीजिए। Believe me, it will be more than enough you know for economy, for CDS and CAPF। तो 30 दिन है हमारे पास में, तकरीबन 25 डेज बचे हुए हैं। इन 25 डेज में आप अच्छे से कर सकते हैं, क्योंकि इकोनॉमी के टोटल आपके 15 से 20 लेक्चर्स के बीच में रहेंगे, जो मेरे ख्याल से 15 से 20 अगस्त के बीच में खत्म हो जाए, ठीक है। तो प्लीज़ do like, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप लोगों का लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देता है। आप लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिनको इसकी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत हो, ग्रुप्स में शेयर कीजिए। और please do subscribe the channel. आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, नंबर्स बढ़ते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट्स कीजिए ताकि वीडियोस इंगेज हो सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें। देखो जितना ज़्यादा हमारे वीडियोस को व्यूज़ मिलेंगे, लाइक्स मिलेंगे, सब्सक्रिप्शन मिलेंगे, उसी से आपके और भी नई चीज़ें आप लोगों की हेल्प के लिए चैनल्स पे अपलोड की जाएंगी, ठीक है। तो बस इतना ही कहना था। जय हिंद टू you all.